सीढ़ियां उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत पर जाना है, हमारी मंजिल तो आसमान है, हमें अपना रास्ता खुद बनाना है। हेलो बच्चों, मैं अमित प्रजापति आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं फिजिक्स वल्लाह के इस खूबसूरत से प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का व्याख्यान। आज हम पढ़ेंगे भौतिक राशियों के बारे में। तो चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। तो भौतिक राशियां होती क्या हैं? क्या भौतिक राशियों के अलावा कोई अन्य राशियां भी होती हैं? तो इनकी अपन चर्चा करते हैं एक एक करके। आप अभी टेंथ क्लास से इलेवेंथ क्लास में आए हैं तो हो सकता है आपको इन छोटी छोटी चीज़ों की जानकारी नहीं हो या कुछ लोगों को हो। अगर पहले से जानकारी है तो अच्छी बात है, अगर जानकारी पहले से नहीं है तो हम इस प्लेटफॉर्म पर इसीलिए मौजूद हैं कि जो जानकारियां आपको नहीं है वो जानकारियां आप, आप तक पहुंचा सकें। तो बात करते हैं भौतिक राशियों की। तो हम कहते हैं ऐसी कोई भी राशि जिसका मापन अपन किसी मापन यंत्र से कर सकें उसे अपन भौतिक राशि कहते हैं। मतलब कोई भी ऐसा क्वांटिटी है जिसका मेजरमेंट अपन कर सकें, किससे? किसी भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से, उसको अपन क्या कह देते हैं बच्चा? भौतिक राशि। एग्जाम्पल के लिए जैसे अपन बात करते हैं चाल, चाल एक भौतिक राशि है, इसका मापन अपन कर लेते हैं। स्पीडोमीटर नाम का एक यंत्र होता है, आपने देखा होगा मोटरसाइकिल स्कूटर अपन चलाते हैं, कार चलाते हैं, तो उसमें एक सुई लगी होती है, आगे मीटर लगा होता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? स्पीडोमीटर। तो उससे अपन क्या करते हैं, चाल कितनी है अपनी मोटरसाइकिल की वो पता कर लेते हैं। तो चाल के अलावा और भी बहुत सारी भौतिक राशियां होती हैं, जैसे कि ताप। ताप बोले तो टेम्परेचर, हम तापमान का भी मापन कर लेते हैं, किससे? हम कहते हैं थर्मोमीटर से। थर्मामीटर होता है, उससे अपन क्या करते हैं, तापमान का मेजर कर लेते हैं। ऐसे ही भार मापने वाली मशीन होती है, उससे अपन क्या करते हैं, द्रव्यमान का मापन कर लेते हैं। अपन बाजार जाते हैं ना, तीन किलो आलू दे दो, तो आलू को अपन मेजर करते हैं ना, मापते हैं ना, किससे मापते हैं? थर्मामीटर से मापते हैं क्या आलू से? आलू को नहीं, वेइंग मशीन से, भार मापने वाली मशीन से नापते हैं। तो हम कहते हैं ऐसी कोई भी राशि जिसका मापन अपन कर सकें किसी भी यंत्र से, किसी भी मापन यंत्र से, उसको हम भौतिक राशि कह देते हैं। इसी में कड़ी में एक उदाहरण और है अपना, जिसे हम लंबाई कहते हैं। लंबाई को मापने के लिए आपने बचपन से उपयोग किया होगा मीटर स्केल का। अरे व्हाइट कलर की इतनी सी दो रुपए की स्केल आती है, ठीक है, उससे अपन किस चीज़ का मेजरमेंट करते थे? लेंथ का। और लेंथ को मेजर करने के और भी यंत्र होते हैं, जैसे वर्नियर कैलिपर्स हुआ, स्क्रू गेज हुआ, उनसे भी अपन लंबाई का मापन करते हैं। तो यहाँ पर बच्चा वही लिखा हुआ है, वे राशियां जिनका मापन किसी मापन यंत्र से किया जा सकता है भौतिक राशियां कहलाती हैं। अब इसके अलावा भी कुछ राशियां होती हैं जिन्हें हम भौतिक राशियां नहीं कहते हैं, क्योंकि क्योंकि उनका हम मापन नहीं कर सकते हैं। आप वीडियो पॉज करो और मन में उदाहरण सोचो।
सोचा? चलिए अब हम डिस्कस करते हैं। जैसे हमने कहा कि आप कहीं कहते हैं आज मैं बहुत खुश हूं, तो आप कितना खुश हैं माप के बता सकते हैं क्या? नहीं बता सकते। तो हम कहते हैं हैप्पीनेस, खुशी, इसका अपन मापन नहीं कर सकते हैं, तो यह एक भौतिक राशि नहीं है। ऐसे ही आप कभी कहते हैं कि आज मैं बहुत दुखी हूँ, ठीक है, तो आप दुख का मापन कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। तो इसलिए दुख भी एक मापन, आ, दुख भी एक भौतिक राशि नहीं है। इसी प्रकार से और भी राशियां होती है, जैसे अपन कहते हैं मोहब्बत, लव, तो क्या आप मोहब्बत का मापन कर सकते हैं? अपन कहते हैं हाँ ये उसको मोहब्बत करता है, भाई कितनी मोहब्बत करता है, इतनी या इतनी, माप के बता सकते हैं क्या? नहीं बता सकते हैं। एक शायरी भी है इसी टाइप की, हम कहते हैं आग के नीचे कभी राख नहीं होती, समंदर के नीचे कभी हवा नहीं होती, और जिससे मोहब्बत होती है उससे कभी शादी नहीं होती। अब भाई आपने कभी मोहब्बत का मापन ही नहीं किया कि वास्तव में मोहब्बत थी या नहीं थी। मोहब्बत होती तो आपकी शादी मोहब्बत से जरूर होती। तो मोहब्बत एक ऐसी राशि है जिसका अपन मापन नहीं कर सकते। इसी प्रकार से बेटा बहुत सारी राशियां होती हैं। हम कहते हैं कभी अपन लाइक बहुत ज़्यादा डिप्रेस हैं, ठीक है, डिप्रेस का मतलब हम सदमे में हैं, तो अपन सदमे का मापन कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी राशियां होती हैं जिसका अपन मापन नहीं कर सकते, उनको भौतिक राशियां नहीं कहते हैं बच्चों। तो यहाँ पर उदाहरण देख लें क्या, इनके उदाहरण क्या क्या होंगे। तो इनके उदाहरण बोले तो एग्जाम्पल, कौन सा पल, एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे बच्चा इसके, हम कह देते हैं ताप हो गया, लंबाई हो गई, लंबाई, दाब हो गया, दाब का भी मापन अपन कर लेते हैं, बैरोमीटर नाम का एक यंत्र होता है उससे, ठीक है, चाल लिख लो। तो ऐसी बहुत सारी राशियां होती हैं, ठीक है। चलिए कहानी को अपन आगे बढ़ाते हैं। अब देखो भौतिक राशियों को तीन भागों में बांटा जा सकता है। जो भी भौतिक राशियां हैं उनको अपन तीन भागों में बांट सकते हैं। मुख्यतः दो ही भाग होते हैं, एक तो टाइम पास वाला है, टाइम पास वाला कौन सा है, पूरक राशियां। तो भौतिक राशियों को हम मुख्यतः दो भाग में बांट बांटते हैं, एक हम कहते हैं मूल राशियां और दूसरी क्या कहते हैं, व्युत्पन्न राशियां, व्युत्पन्न राशियां। अब एक एक करके अपन तीनों की चर्चा करेंगे बच्चा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अपनी हेडिंग लिखी हुई है मूल राशियां। तो मूल राशियां क्या होती हैं? तो हम कहते हैं मूल राशियां कोई भी ऐसी राशियों का समूह हो सकता है जो एक दूसरे से स्वतंत्र हो, एक दूसरे पर निर्भर ना करें, ठीक है। अपने गोले पर, पृथ्वी पर, पृथ्वी पर इन सात राशियों को मूल राशियां माना जाता है। हो सकता है किसी दूसरे गोले पर किसी अन्य राशियों के समूह को मूल राशियां माना जाता हो, ठीक है। तो यहां पर एक लाइन लिखी हुई है, इसको भी अपन पढ़ लेते हैं कि यह ऐसी राशियों का समूह होता है जो एक दूसरे से स्वतंत्र होती हैं, मतलब एक दूसरे पर निर्भर नहीं करती हैं। अर्थात, अर्थात इनको अर्थात एक राशि को दूसरी राशि के पदों में व्यक्त नहीं किया जा सकता। सिंपल सी बात है, ऐसी राशियां जो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हो, आप ऐसी राशियों का समूह ले आइए तो उनको अपन मूल राशियां कह सकते हैं। इसको अंग्रेजों की भाषा में अपन कहते हैं फंडामेंटल क्वांटिटीज, मूल राशियों को, ठीक है। और अपनी पृथ्वी पर, अपने पृथ्वी पर जो मूल राशियों का सेट डिसाइड किया गया है उनमें कौन कौन सी राशियां आती हैं? एक लंबाई आता है, समय, द्रव्यमान, ताप, विद्युत धारा, ज्योति की तीव्रता तथा पदार्थ की मात्रा, ठीक है। तो इन सात राशियों को अपन मूल राशियां मानते हैं। क्लियर है बच्चों? आ जाओ आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब देखो यहां पर लिखा हुआ है हम किसी भी अन्य राशियों के समूह को भी मूल राशियां ले सकते हैं यदि वे एक दूसरे से स्वतंत्र हैं। तो मेन पॉइंट यहां पर तो क्या है कि आप कोई भी समूह ले लो, बस वो एक दूसरे से स्वतंत्र होना चाहिए। कौन? राशियां। तो देखो जैसे यहां पर अपन ने कुछ राशियों का समूह लिया हुआ है और अगर ये राशियां एक दूसरे से स्वतंत्र हैं तो इनको भी मूल राशियां अपन मान सकते हैं। और हो सकता है किसी दूसरे गोले पर जहां से पी के आया था, समझ गए आमिर खान, तो हो सकता है उस गोले पर क्षेत्रफल, वेग, घनत्व, विशिष्ट ऊष्मा, प्रतिरोध, ज्योति की तीव्रता, पदार्थ की मात्रा, इन राशियों के समूह को मूल राशियां माना जाता हो, ठीक है। और जरूरी नहीं है कोई तीसरा गोला हो, हो सकता है उस पर किसी दूसरी राशियों के समूह को मूल राशियां माना जाता हो। बट मुख्य पॉइंट यहां पर यही है, बोले तो मुख्य बिंदु यहां पर यही है बच्चा कि राशियों, राशियों का समूह या जो भी इस समूह में राशियां हैं वो एक दूसरे से स्वतंत्र होना चाहिए बरखुरदार, ठीक है। चलिए अपन कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। तो यहां पर लिखा है हम निम्न समूह को मूल राशियां नहीं ले सकते। यहां पर अपन ने तीन राशियों का समूह लिया हुआ है, चलो हम एक राशि और जोड़ देते हैं। यहां पर एक राशि अपन और जोड़ देते हैं, ऐसा ही तीर लगा के, और इस राशि को अपन क्या कह देते हैं, आयतन। अब देखो ये चार राशियों का समूह हो गया, ठीक है। क्या हम इनको मूल राशियां कह सकते हैं? हम कहेंगे नहीं, हम इनको मूल राशियां नहीं कह सकते हैं क्योंकि ये राशियां एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं हैं। उदाहरण के लिए जैसे हम अगर क्षेत्रफल लिखें, क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणा चौड़ाई। क्षेत्रफल होता है बरखुरदार लंबाई गुणा चौड़ाई। तो लंबाई भी क्या है बच्चा? एक भौतिक राशि है लंबाई, और चौड़ाई भी वास्तव में क्या होता है? चौड़ाई भी लंबाई ही है बेटा। हम लंबाई हो, चौड़ाई हो, ऊंचाई हो, सभी को मीटर सेंटीमीटर में ही मापते हैं। तो बेसिकली ये भी क्या होती है, लंबाइयां ही होती हैं। तो क्षेत्रफल किस पे निर्भर कर रहा है? लंबाई पे निर्भर कर रहा है। अतः लंबाई और क्षेत्रफल एक साथ अगर अपन ले लेंगे तो ये मूल राशियों का समूह नहीं होगा। इसी प्रकार से यहां पर अपन ने आयतन को भी उठा रखा है। किसको? आयतन को। अब आयतन बराबर आप जानते हैं लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो लंबाई तो लंबाई है ही है, चौड़ाई भी क्या है बच्चा? यो भी लंबाई से है। ऊंचाई क्या है बच्चा? यो भी क्या है? लंबाई है। ठीक है, या आप आयतन को ऐसे भी लिख सकते हैं, लंबाई गुणा क्षेत्रफल, लंबाई गुणा क्षेत्रफल ऐसे भी लिखा जा सकता है आयतन को। तो आप देखिए आयतन जो है वो लंबाई और क्षेत्रफल दोनों पर निर्भर कर रहा है, इसीलिए इन समूह को, इन राशियों के समूह को अपन मूल राशियां नहीं मान सकते हैं बच्चों। ठीक है, तो मुझे आशा है कहानी आपको क्लियर होगी कि मूल राशियां क्या होती हैं। उन राशियों का समूह, उन कोई भी राशियों का समूह जो एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हों, उन्हें अपन मूल राशियां कह देते हैं, स्वतंत्र हों। आगे बढ़ते हैं बच्चा, व्युत्पन्न राशियां। मूल राशियों के बाद अपनी अगली कहानी है व्युत्पन्न राशियां। इसको दुष्ट अंग्रेजों की भाषा में कहते हैं डिराइव्ड क्वांटिटीज, डिराइव्ड क्वांटिटीज। तो पढ़ लेते हैं अपन इसको। तो यहाँ पर अपन कहते हैं वे राशियां जिनको मूल राशियों के पदों में व्यक्त किया जा सकता है व्युत्पन्न राशियां कहलाती हैं। अगर हम सिंपलेस्ट भाषा में बोलें, बिल्कुल सिंपल भाषा में बोलें, तो हम कहते हैं वे राशियां, वे राशियां जो मूल राशियों, मूल राशियों से मिलकर बनी होती हैं, मिलकर बनी होती हैं, उनको व्युत्पन्न राशियां कहते हैं। सिंपल सी बात। उदाहरण के लिए अपन बात कर लेते हैं एग्जाम्पल की। तो अपनी मूल राशियां तो वही होंगी, कौन कौन सी मूल राशियां हो गई अपने गोले पर, पृथ्वी पर अपन कौन कौन सी मूल राशियां लेके चलते हैं, मैं आपको फिर से एक बार याद दिला देता हूं और इनको बंद भी कर देता हूं, आपको याद रखना है। कई बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में डायरेक्ट कि निम्न में से बोर्ड में पूछा जाएगा, ऑब्वियसली कॉम्पिटिटिव एग्जाम मतलब जेई और नीट में नहीं पूछा जाएगा, बोर्ड वगैरह में कहीं पूछ सकते हैं कि बताओ इसमें से कौन सी मूल राशि है कौन सी नहीं है। तो लंबाई, समय, द्रव्यमान, ताप, विद्युत धारा, ज्योति की तीव्रता और पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा, ये सात अपनी मूल राशियां हो गई हैं बच्चों। ठीक है, अब अपन चलते हैं कहां पर, व्युत्पन्न राशियां पर। तो व्युत्पन्न राशियां का मतलब क्या है, जो मूल राशियों से मिलकर बनी हो, तो मूल राशियां पता होना आपको अत्यंत आवश्यक हो जाता है। तो जैसे हम उदाहरण की बात करें, उदाहरण की बात करते हुए मैं सबसे पहले उदाहरण ले लेता हूं चाल का। तो देखो चाल को अपन क्या लिखते हैं, दूरी बटे समय। आप बचपन से जानते होंगे, नाइन्थ क्लास में इसको पढ़ा होगा कि सामान्य भाषा में अगर हम सिंपल चाल की बात करें तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। वैसे अभी आप इलेवेंथ क्लास में आओगे तो चाल भी दो प्रकार की हो जाती है, जिनका डिस्कशन हम आगे करेंगे, लेकिन आप सभी लोग ये तो जानते ही होंगे कि चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा।
अब इलेवेंथ में आते हैं तो चाल भी बेटा बदल जाती है है ना? ऑब्वियसली कक्षा बदल गई तो चाल भी बदल जाएगी। दो प्रकार की चालें हो जाती हैं, एक औसत चाल हो जाती है और एक ताक्षणिक चाल हो जाती है। इसको हम आगे पढ़ेंगे, अभी ये वाला कीड़ा आपको अपने दिमाग में नहीं बिठाना है, ठीक है? अभी आप चाल क्या जानते थे, दूरी बटे समय, तो हम उसी को लेके आगे बढ़ते हैं। तो देखो दूरी क्या है बच्चा, दूरी भी लंबाई होती है और समय, समय तो समय है ही। तो अब आप देखिए कि जो भौतिक राशि चाल है वो दो भौतिक राशियों से मिलके बनी है, एक लंबाई और दूसरा समय। बताओ ये दोनों मूल राशियाँ हैं या नहीं है? तो आप कहेंगे बिल्कुल, हमने अभी अभी मूल राशियाँ पढ़ी थी कि लंबाई भी मूल राशि होती है और समय भी मूल राशि होती है। इसका मतलब क्या है, चाल लंबाई और समय दो मूल राशियों से मिलके बना हुआ है, इसलिए अपन चाल को क्या बोलेंगे, पन्य राशि। कौन सी पन्य? व्युत्पन्न राशि बच्चा, ठीक है। हम और उदाहरण ले लेते हैं, जैसे बात कर लेते हैं त्वरण की। त्वरण तो हम कहते हैं त्वरण को अपन क्या लिखते हैं, त्वरण को लिखते हैं वेग बटे समय, वेग बटे समय, ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। और आप वेग भी जानते हैं, वेग बराबर क्या होता है, मैं इधर खो-, खोपचे में लिख देता हूं, तो वेग बराबर होता है बेटा विस्थापन, विस्थापन बटे समय। अब विस्थापन क्या होता है बच्चा, तो हम कहेंगे विस्थापन भौतिक राशि होती है, तो वास्तव में विस्थापन क्या होता है बच्चा, लंबाई होती है। विस्थापन क्या होता है, लंबाई, और समय तो आप जानते ही हैं, समय समय होता है। तो आप देखिए त्वरण को आप ऐसे लिख सकते हैं, वेग की जगह अपन क्या लिख सकते हैं, लंबाई बटे समय। तो वेग की जगह लिख दिया बेटा मैंने लंबाई बटे समय, और नीचे समय है ही। तो अब आप देखिए हो गया L upon T square, L upon T square. तो त्वरण जो भौतिक राशि है इसको हम ए से प्रदर्शित कर देते हैं। एक किस किस से मिलके बना है बच्चा, एक तो लंबाई से और दूसरा समय से। समय का उपयोग दो बार हुआ है, ठीक है। तो अब आप बताइए जो त्वरण बन मिला है आपको वो किससे मिलके बना है, तो हम कहेंगे त्वरण दो मूल राशियों से मिलके बना है, एक लंबाई और दूसरा समय, एक लंबाई दूसरा समय, ठीक है। अब अपन बात कर लेते हैं जैसे और एक भौतिक राशि ले लेते हैं संवेग। इसकी बात कर लेते हैं संवेग की। संवेग को हम P से प्रदर्शित करते हैं, P बराबर होता है m इंटू we, संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणा वेग, ठीक है। अब देखो हम ये जानते हैं द्रव्यमान खुद एक भौतिक राशि है, भौतिक राशि तो है ही, भौतिक राशि के साथ साथ एक कौन सी भौतिक राशि है, मूल राशि है। द्रव्यमान कौन सी राशि है, मूल राशि। और वेग अपन लिख चुके हैं लंबाई बटे समय हो जाता है, तो L अपॉन टी। तो अब आप देखिए कि जो संवेग है P, P बराबर आप क्या लिख सकते हैं, m into L upon T. तो सिंपल भाषा में अपन देखें यहाँ पर तो आप कहेंगे कि संवेग एक भौतिक राशि है जो कि द्रव्यमान, लंबाई और समय इन तीन मूल राशियों से मिलके बनी है, ठीक है। तो ये हमने कुछ उदाहरण लिए, ऐसी हजारों राशियाँ होती हैं और आप कोई भी राशि उठा लोगे वो मूल राशियों से ही मिलके बनी होगी, और इनको अपन क्या कहते हैं, व्युत्पन्न राशि।
आप चाहो तो और उदाहरण ले सकते हो, ऐसे उदाहरणों की कमी नहीं है। जैसे अपन क्या कहते हैं, दाब लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? दाब। तो दाब क्या होता है बच्चा? बल बटे क्षेत्रफल, बल बटे क्षेत्रफल। अब बल को अपन क्या लिख सकते हैं? एम इंटू ए लिख सकते हैं। और क्षेत्रफल को क्या लिख सकते हैं? लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई इंटू चौड़ाई लिख सकते हैं। तो अब आप देखिए बच्चा कि आ, इसको एम और क्षेत्रफल की सॉरी त्वरण की जगह अपन ने अभी लिखा था एल अपॉन टी स्क्वायर। त्वरण की जगह क्या लिखा था? एल अपॉन टी स्क्वायर। और लंबाई तो लंबाई है ही, और चौड़ाई भी क्या है वास्तव में? लंबाई ही है। चौड़ाई भी क्या होती है बच्चा? लंबाई ही होती है। तो अपनी भौतिक राशि दाब, दाब में क्या चीजें आ गई हैं? ये पी प्रेशर वाला है बच्चा दाब, तो इसमें एम आ गया, एल आ गया, नीचे भी एल आया, एक और एल आया और टी स्क्वायर है। आप किसी भी राशि को पकड़ के देख लो और उनसे एक एक पकड़ के, उनकी कॉलर पकड़ के पूछो कि तुम मूल राशि हो या नहीं हो, तो हर राशि चिल्ला चिल्ला के बोलेगी कि हाँ हम मूल राशि हैं। द्रव्यमान मूल राशि, लंबाई मूल राशि, लंबाई मूल राशि, लंबाई मूल राशि और समय भी मूल राशि होता है। ठीक है, तो ऐसी बहुत सारी राशियाँ होती हैं। तो कोई भी राशि जो कि मूल राशियों से मिलकर बनी होती है उसको अपन क्या कहते हैं बच्चा? व्युत्पन्न राशि। अब बहुत ज्यादा इसको नहीं खींचते, हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए कहानी आती है पूरक राशियों की, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी। तो सप्लीमेंट्री क्वांटिटी बोले तो पूरक राशियाँ दो होती हैं, हम कहते हैं एक कोण और एक घन कोण, कोण तथा घन कोण, ये दो राशियाँ होती हैं, इनको अपन सप्लीमेंट्री या पूरक राशियाँ कहते हैं बच्चा। तो इनको आप याद रख लेना, इनका कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, ठीक है। बस कभी अगर पूछा जाए सवाल में ऑप्शन दियो कि निम्न में से कौन सी राशि पूरक राशि है, तो आप देख लेना एक कोण और दूसरा घन कोण, बरोबर बच्चा। चलिए अब अपन बात करते हैं विमीय सूत्र तथा विमाएँ, ठीक है। इस पर सवाल बनता है, पूछा जाता है। मैं स्टार्ट करता हूं इसको, लेकिन पहले अपन पानी पी लेते हैं। विमीय सूत्र तथा विमाएँ, ये इंपॉर्टेंट चीज होती है बच्चा। लगभग हर साल नीट में, जेई में लगभग हर साल एक सवाल आता है इससे, ठीक है। और अगर आप इस कहानी को अच्छे से सीख लिए, अगर क्या कोशिश करोगे तो हंड्रेड परसेंट सीख जाओगे अच्छे से। आसान टॉपिक होता है, फिजिक्स ही आसान चीज होती है, बस समझते चलना है आपको। रटोगे तो फिजिक्स आपको पटक देगी बेटा। फिजिक्स में कोई चीज रटने का नहीं, समझने का, ठीक है। तो देखो अपन क्या कहते हैं कि किसी भी राशि को, किसी भी राशि को उसकी मूल राशियों में व्यक्त करने वाले सूत्र को हम विमीय सूत्र कहते हैं। किसी भी राशि को उसकी मूल राशि में व्यक्त करने वाले सूत्र को अपन क्या कहते हैं? विमीय सूत्र कहते हैं। तथा मूल राशि की घातों को अपन विमीय, विमीय सूत्र नहीं बच्चा, ये गलत लिखा हुआ है। तथा मूल राशि की घातों को विमा कहते हैं।
तथा मूल राशि की घातों को क्या कहते हैं बच्चा? विमा कहते हैं। ठीक है, तो दो चीजें हो गई, विमीय सूत्र तथा विमाएँ, तथा विमाएँ। तो अपन क्या कहते हैं, किसी भी राशि को उसकी मूल राशि में व्यक्त करने वाले सूत्र को विमीय सूत्र कहते हैं और मूल राशि की घातों को अपन क्या कहते हैं, विमा। अब हम इसको एक उदाहरण से समझेंगे, लेकिन उदाहरण उदाहरण पर पहुंचने से पहले हमें पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए? मूल राशियों की विमाएं, मूल राशियों की विमाएं। तो देखो, ये सिंपल सी बात है बच्चा, कि बहुत सिंपल सी बात है कि देखो कोई भी राशि होगी, कोई भी राशि जिसे अपन कहेंगे मेनली व्युत्पन्न राशि, कोई भी राशि है वो किससे मिलके बनी होगी, जल्दी बताओ। तो आप कहेंगे कोई भी राशि होगी वो मूल राशि से मिलके बनी होगी, मूल राशि से मिलके बनी होगी बच्चा। ठीक है, अब अपन क्या करेंगे, मूल राशियों की विमाएं अपन पहले से डिसाइड कर लेते हैं। ठीक है, या हम कहेंगे मूल राशियों की विमाएं पहले से डिसाइड कर ली गई हैं और डिसाइड करके पूरी दुनिया को बता दिया गया है कि अपने गोले पर, पृथ्वी पर मूल राशियों की विमाएं ए ए होंगी। ठीक है, जिनको अभी अपन डिस्कस करेंगे। तो मूल राशियों की विमाएं हमें पता होती हैं, हमें क्या है बच्चा, यो पता है। ठीक है, अब मूल राशियों की विमाएं पता है, कोई भी राशि किससे मिलकर बनी होगी, मूल राशियों से। तो अपन क्या कर सकते हैं, किसी भी राशि की विमा ज्ञात कर सकते हैं। इसको अपन उदाहरण से समझेंगे तो और आसानी से आपको समझ में आएगी बात। पहले अपन चलते हैं मूल राशियों की विमाओं पर, मूल राशियों की विमाओं पर। ठीक है, तो जो द्रव्यमान होता है, द्रव्यमान की विमा अपन लिखते हैं कैपिटल एम। क्या लिखते हैं बच्चा, कैपिटल एम। लंबाई की विमा लेते हैं कैपिटल एल, समय की विमा लेते हैं कैपिटल टी, विद्युत धारा की विमा कैपिटल ए, या कई बार इसको आई से भी लिखा जाता है। ठीक है, आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, विद्युत धारा को अपन आई से प्रदर्शित करते हैं और इसकी इकाई क्या होती है, एम्पियर। तो कई बार इसको आई लिखा जाता है या ए लिखा जाता है। तो कभी आई या ए लिखा हो तो समझ जाना कि विद्युत धारा की बात हो रही है, समझे। अब इसके बाद अपन कहते हैं ज्योति की तीव्रता। तो ज्योति की तीव्रता की जरूरत हमें बहुत कम होती है, इसकी विमाएं सी डी लिखा जाता है। और उसके बाद अपन करते हैं पदार्थ की मात्रा। तो पदार्थ की मात्रा को अपन क्या लिख देते हैं, इसकी विमा मोल लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं बच्चा, मोल। इसमें से कोई चीज छूट गई है, हमको ऐसा लगता है, हम्म, ताप छूट गया है। क्या छूट गया है, ताप। वो तो बहुत ही महत्वपूर्ण राशि है। तो one two three four five six ही है। सेवंथ राशि भी अपन लिख देते हैं ताप। तो ताप एक मूल राशि है और इसकी विमाएं अपन लिखते हैं थीटा, या कई बार इसको कैपिटल के से लिखा जाता है। ताप का मतलब आप टी मत समझ लें, जो कैपिटल है वो किसकी विमा, कैपिटल टी किसकी विमा है बच्चा, समय की। तो ताप की विमा को सामान्यतः थीटा या के से प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, तो ये हो गई अपनी मूल राशियों की विमाएं। एक बार आपको देख लो, ये पता होना चाहिए और पता होना बहुत आसान है। द्रव्यमान एम, कैपिटल एम, लंबाई एल, समय टी, विद्युत धारा ए या आई, ज्योति की तीव्रता कैंडेला, पदार्थ की मात्रा डायरेक्ट मोल लिख देते हैं या कई बार ऐसे भी लिखा होता है सिर्फ एम ओ एल ही करके, बरोबर। और ताप की विमा थीटा या के। अब एक चीज और ध्यान देना बेटा, जो विमीय सूत्र होता है, विमीय सूत्र, इसको हमेशा बड़ा वाला ब्रैकेट लगा के लिखा जाता है। क्या करके लिखा जाता है बच्चा? बड़ा वाला ब्रैकेट लगा के, ठीक है। अब मान लीजिए जैसे कोई भौतिक राशि है, हम उसका विमीय सूत्र लिखते हैं, कोई भौतिक राशि है वो द्रव्यमान, लंबाई, ताप तथा विद्युत धारा से मिलके बनी हुई है, ठीक है। अब मान लीजिए m की घात कितना है इसमें, m की घात है a, L की घात है b, t की घात है c और a की घात है कितना d, ठीक है। तो अब देखना समझना, ठीक है। तो जो अपन कह रहे हैं विमीय सूत्र, इसको अपन प्रदर्शित करते हैं कैसे, पहले तो ध्यान देना बड़ा ब्रैकेट लगा होना चाहिए, ठीक है। अब m का घात a है, L का घात b है, t का घात c है और a का घात कितना है d है। मतलब ये जिस भौतिक राशि की भी विमाएं हैं वो भौतिक राशि द्रव्यमान, लंबाई, ताप तथा विद्युत धारा से मिलके बनी हुई है, ठीक है। और यहां पर जैसे m का पावर कितना है, m का घात कितना है a, तो यहां पर द्रव्यमान की अगर अपन विमा लिखें, द्रव्यमान की विमा, तो वो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, आ, दो नहीं कितना ए हो जाएगा। अपन क्या कहते हैं कि मूल राशियों की घातों को अपन क्या कहते हैं, विमा कहते हैं। मूल राशियों की घातों को क्या कहते हैं बच्चा, विमा। लंबाई की विमा कितनी हो जाएगी बच्चा, लंबाई की विमा हो जाएगी बच्चा बी। ताप की विमा, ताप नहीं, टी क्या होता है बच्चा, समय होता है, समय, समय की विमा कितनी हो जाएगी, सी हो जाएगी। और विद्युत धारा, विद्युत धारा की विमा कितनी हो जाएगी बच्चा, डी हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, डी हो जाएगी। इसको अपन एक एग्जांपल लेके और समझते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी भौतिक राशि क्यू है, उसका विमीय सूत्र इस प्रकार से लिखा गया है, m की घात तीन, एल की घात माइनस दो और टी की घात जीरो, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि यह भौतिक राशि तीन भौतिक राशियों से मिलकर बनी हुई है। अब तीन में से देखो टी की विमा लिखी है जीरो, तो इसका मतलब टी की घात जीरो का मतलब हो गया वन, मतलब इस भौतिक राशि में टी है ही नहीं, टी है ही नहीं बच्चा, ठीक है। तो इस भौतिक राशि में अपन बात करें तो इसको अपन क्या कहेंगे बच्चा, इस दी गई भौतिक राशि का विमीय सूत्र क्या कहेंगे बच्चा, विमीय सूत्र, ठीक है। अब ये जो भौतिक राशि है इसमें द्रव्यमान की विमा कितनी है, द्रव्यमान की विमा है बच्चा तीन।
तो इसका मतलब हुआ कि द्रव्यमान का उपयोग इस भौतिक राशि में तीन बार किया गया है। समझ रहे हो विमा क्या बताता है? जैसे द्रव्यमान की विमा कितनी है बच्चा, यहाँ पर तीन है, तो ये तीन ये बताता है कि इस भौतिक राशि के सूत्र में, इस भौतिक राशि के सूत्र में द्रव्यमान का उपयोग कितने बार किया गया है, तीन बार। अब देखो लंबाई की विमा कितनी है, लंबाई की विमा, लंबाई की विमा है बरखुरदार माइनस दो। तो इसका मतलब ये हुआ कि लंबाई का उपयोग दो बार किया गया है, लेकिन लंबाई कहां पर आई है, बटे में, अपॉन में, बोले तो हर में, हर में, ठीक है। क्योंकि देखो ये ऐसा रहा होगा एक बटे एल का वर्ग, एक बटे एल का वर्ग। अब जब ये ऊपर जाएगा एल तो कितना हो जाएगा, एल की घात माइनस दो। तो ये विमीय सूत्र ये बताता है कि इस राशि में लंबाई का उपयोग दो बार हुआ है और लेकिन यहाँ ये माइनस लगा है, इसका मतलब ये हुआ लंबाई का उपयोग कहाँ किया गया है बच्चा, भाग में किया गया है। अब अपन कुछ राशियों की विमाएं ज्ञात करेंगे तो ये कहानी और भी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी आपको, ठीक है। एक बार फटाफट अपन क्या करते हैं, जो भौतिक राशियां अपनी कौन कौन सी, कौन सी भौतिक राशियां, मूल राशियां, मूल राशियां, उनकी विमाएं फटाफट लिख लेते हैं। चलो लिखते चलते हैं फटाफट। द्रव्यमान की एम, लंबाई की एल, ताप की टी, ताप के बाद आ, ताप की टी नहीं भाई, बार बार फिर वही बात, ताप की टी नहीं होती, ताप की क्या होती है आगे बताएंगे। टी होती है समय की, टी होती है समय की। ताप की क्या होती है, थीटा या के। ताप की क्या होती है बच्चा, थीटा या के। इसके बाद अपन बात कर लेते हैं ज्योति की तीव्रता, इसको सीडी लिख देते हैं। धारा विद्युत की विमा क्या होती है, या तो अपन कैपिटल ए लिखते हैं या आई लिखते हैं। इसके बाद पदार्थ की मात्रा, इसको अपन क्या लिख देते हैं, मोल। पदार्थ की मात्रा को क्या लिख देते हैं, मोल। तो अब गिन लो कितनी हो गई, तो गिनती आती है one two three four five six seven, सात हो गई बच्चा, ठीक है। तो इनकी विमाएं आप याद रखना बच्चों। अब देखो विभिन्न राशियों के विमीय सूत्र ज्ञात करना, विभिन्न राशियों के विमीय सूत्र ज्ञात करना, ठीक है। अब विमीय सूत्र ज्ञात करने का सिंपल सा तरीका है इसका, स्टेप वन, स्टेप वन कि जिस राशि की, जिस राशि की विमा ज्ञात करनी है, विमा ज्ञात करनी है, उसका सूत्र लिखो, उसका सूत्र लिखो, सूत्र लिखो, ठीक है। फिर सूत्र लिखने के बाद आपको क्या करना है, स्टेप टू, स्टेप टू कि सूत्र में प्रयुक्त सभी राशियों को मूल राशियों के पदों में, मूल राशियों के पदों में लिखो। अब आपने इनको मूल राशियों के पदों में लिख लिया है तो तीसरा स्टेप तो कुछ नहीं है, मूल राशियों की विमाएँ अपन जानते हैं तो सीधे सीधे उनकी विमाएँ लिखते चलेंगे। ये बात क्लियर होगी आपको एग्जाम्पल से। तो आओ फटाफट आओ फटाफट आओ, लेट हो रहे हैं, घर जाना है, बहुत काम है बेटा, झाड़ू पोछा बर्तन सब कुछ बचा हुआ है घर पर, है ना, तो फटाफट अपन पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं अपन घनत्व की। तो घनत्व को प्रदर्शित करते हैं सामान्यतः अपन रो से। तो रो घनत्व हो गया, तो घनत्व बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है। जब तक घनत्व के लिए बोला नहीं जाए तो अपन आयतन द्रव्यमान घनत्व की ही बात करते हैं, ठीक है। अगर जैसे आवेश घनत्व भी होता है और भी घनत्व होते हैं, ऊर्जा घनत्व भी होता है, लेकिन जब तक कौन सा घनत्व ये बताया नहीं जाए तो आपको कौन सा लेके चलना है, द्रव्यमान वाला घनत्व, जिसे अपन क्या कहते हैं, आयतन द्रव्यमान घनत्व, ठीक है। तो घनत्व रो बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है। अब देखना इस सूत्र में घनत्व को सूत्र में दो भौतिक राशियां, एक द्रव्यमान है दूसरा आयतन है। अब बताओ क्या सभी राशियां मूल राशियां हैं? तो हम कहेंगे नहीं, सभी राशियां मूल राशियां नहीं है। तो पहला स्टेप तो अपना हो गया, स्टेप वन अपना हो गया है। स्टेप वन में अपन ने क्या कहा था, जिस राशि की विमा ज्ञात करनी है उसका सूत्र लिखो, या वो सूत्र लिखो जिसमें जिस राशि की विमाएँ ज्ञात करनी है वो राशि आ जाए, वो राशि आ जाए। तो देखो यहाँ पर तो अपन ने क्या करना है, घनत्व की विमा ज्ञात करनी है, तो घनत्व रो बराबर अपन ने लिख लिया द्रव्यमान बटे आयतन, बरोबर। अब देखो रो इज इक्वल टू क्या द्रव्यमान मूल राशि है, तो हम कहेंगे यस, द्रव्यमान तो मूल राशि पहले से ही है। द्रव्यमान को किससे प्रदर्शित करते हैं, एम से। क्या आयतन भी मूल राशि है, हम कहेंगे ना काके ना, आयतन मूल राशि नहीं है। तो हमें क्या करना होगा, आयतन को मूल राशियों में बदलना होगा। तो आयतन को अपन क्या लिखते हैं, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, इस प्रकार से लिख लेते हैं सामान्यतः। तो ये क्या हो गया बेसिकली, बेसिकली क्या हो गया, अब देखो लंबाई तो लंबाई होती है, चौड़ाई भी लंबाई ही होती है और ऊंचाई भी बेटा बेसिकली लंबाई ही होती है, ठीक है। अब अपन इनकी विमाएँ लिखते हैं। बताओ द्रव्यमान मूल राशि है, बिल्कुल है, तो इसकी बिम, आ, इसकी विमा क्या होगी, तो अपन लिखेंगे इसकी विमा हो गई बच्चा कैपिटल एम, ठीक है। लंबाई, ये नीचे लंबाई है, लंबाई का उपयोग तीन बार हो रहा है, तो लंबाई इंटू लंबाई इंटू लंबाई, बच्चा लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सभी लंबाई ही है, तो लंबाई का उपयोग कितनी बार हुआ, तीन बार हुआ, और हर बार लंबाई की विमा क्या होगी बच्चा, एल होगी, क्या होगी, एल।
ठीक है, तो हमें जो रो की विमाएँ लिखनी है, अब आप जानते हैं विमीय सूत्र को अपन हमेशा बड़े ब्रैकेट में लिखते हैं, तो रो की जो विमाएँ आएंगी वो कितना आ गई, एम इंटू एल की घात माइनस तीन, एम इंटू एल की घात माइनस तीन। ठीक है, तो यहाँ से अपन को ये पता चला है कि जो घनत्व है वो दो भौतिक राशियों से मिलके बना हुआ है, दो मूल राशियों से मिलके बना हुआ है, एक द्रव्यमान और दूसरा लंबाई। द्रव्यमान की विमा कितनी है, विमा क्या होगी बच्चा, लम द्रव्यमान की विमा है बेटा एक और लंबाई की विमा है कितना, माइनस तीन। ठीक है, तो ये सूत्र हमें बताता है कि घनत्व के विमीय सूत्र हमें ये बताता है कि घनत्व के सूत्र में द्रव्यमान का उपयोग एक बार किया गया है, लंबाई का उपयोग तीन बार किया गया है, लेकिन अटे में, अटे में नहीं बेटा, बटे में, बटे में, नीचे, हर में, हर में। आइए और एग्जाम्पल उठाते हैं। जैसे यहाँ पर अपना बेग छूट गया है तो बेग को अपन अगले पन्ने पर सलटा लेते हैं। अपनी अगली राशि है जैसे बेग है, ठीक है, तो अपन को क्या करना है, सबसे पहले बेग का सूत्र लिखो। तो बेग बराबर अपन क्या जानते हैं, विस्थापन, छोटी छोटी राशियां हैं बच्चा, विस्थापन बटे समय, विस्थापन बटे समय। विस्थापन क्या होता है बच्चा, बेसिकली लंबाई होता है, समय तो समय है ही। अब अपन विमीय सूत्र लिख लेते हैं इसका, तो विमीय सूत्र कितना हो गया, ये एल अपॉन टी लिखेंगे बच्चा, इसको क्या लिखेंगे, एल अपॉन टी। ठीक है, इस तरीके से मैं लिख देता हूं इधर एल अपॉन टी। अब विमीय सूत्र अपन लिखने जाएंगे तो ये हो गया एल और टी की घात माइनस वन, टी की घात माइनस वन। ठीक है, और इसको आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, एम की घात जीरो, एल की घात वन और टी की घात माइनस वन। ठीक है, यहाँ पर देखो एल की घात कितना है बच्चा, वन ही है। अब एम की घात जीरो हमने लिख दिया तो इसमें कोई बुराई नहीं है। एम का उपयोग कितनी बार है इस सूत्र में, वेग के सूत्र में एम का उपयोग कितनी बार है, तो आप कहेंगे सर जी वेग के सूत्र में एम तो आया ही नहीं, तो हमने कहा इसीलिए तो एम की घात जीरो लिखा है कि वेग के सूत्र में एम कितनी बार आया है, जीरो बार आया है। एल कितनी बार आया है, एक बार। टी कितनी बार आया है, एक बार, लेकिन बटे में माइनस वन है ना भाई, यस। आगे बढ़ते हैं। अब देखो त्वरण, किसकी चर्चा करते हैं, त्वरण की, और फिर करेंगे संवेग की। तो सबसे पहले त्वरण ए, तो त्वरण का सूत्र बताओ, त्वरण का सूत्र बताओ। अच्छा, जैसे कुछ राशियां हैं इनकी अगर आप विमाएं डायरेक्ट याद रख लेते हैं तो अपने आगे काम आसान होते जाएंगे, और बच्चे इनको याद रखना नहीं पड़ता है, ये इतनी आसान चीज होती है, या हम इसको इतनी बार उपयोग करेंगे कि आपको अपने आप ही याद रह जाएंगी, समझे। जैसे आपको आपका नाम याद रह गया, आपने कभी अपना नाम बैठ के याद किया है क्या कि हमारा नाम ये है? नहीं, अपने आप याद रह गया। या आपने अपने कभी दोस्त का नाम बैठ के याद किया क्या? नहीं, अपने आप ही याद रह गया।
तो जैसे हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वेग, अगर आप वेग की विमा याद रखेंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा आगे। तो हमने कहा वेग की विमा कितना, एल टी माइनस वन, इसको याद रखने का। कुछ चार छह विमाएं ही याद रखने के लिए मैं आपको बोलूंगा, चार से छह विमाएं हैं वो आप याद, चार से छह विमीय सूत्र हैं, विमाएं नहीं, चार से छह विमीय सूत्र हैं, इनको आप याद रखोगे तो आपको आगे सहूलियत होगी, आसानी होगी। जैसे हम बात करते हैं त्वरण की, तो त्वरण बराबर क्या होता है, वेग बटे समय, वेग बटे समय। अब देखो वेग की विमा क्या है, एल टी माइनस वन, हमने पिछले पन्ने पर ज्ञात की है, और अपॉन में क्या है टी, तो टी की विमा, टी क्या है समय, समय की विमा क्या होगी बच्चा, टी हो गई। अब देखो ए की विम, ए का विमीय सूत्र क्या होगा, तो एल और टी की घात पहले माइनस वन ऊपर था और टी भी ऊपर जाएगा तो टी की घात कितना हो जाएगा बच्चा, माइनस वन हो जाएगा। तो आप देखिए जो त्वरण की विमा हो जाएंगी वो कितना हो गया बच्चा, एल और टी की घात माइनस दो, एल टी की घात माइनस दो। और कुछ बच्चे इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एम के पदों में ही, क्योंकि सामान्यतः विमीय सूत्र एम एल टी के पदों में ही लिखते हैं, ऐसा कोई रूल नहीं है लेकिन लिखा होता है सामान्यतः। तो इधर ये क्या हो गया, एम की घात जीरो, एल की घात वन, टी की घात माइनस टू, ऐसे, या ऐसे भी लिख सकते हैं एम, अब एल की घात, एम की घात जीरो, एल की घात वन है तो लिखने की जरूरत नहीं है, तो ऐसे लिख, बरोबर एक ही बात है सभी, मतलब वो वन सामान्यतः अपन लिखते नहीं है। समझे क्या बरखुरदार, नींद आ रही है, जागो जागो, नींद नींद मतलब दुश्मन है अपनी, दुश्मन है, और दुश्मन को अपने पास भटकने नहीं देना चाहिए। अब अपन बात कर लेते हैं संवेग की। तो देखो महा आसान चीज हो जाएगी संवेग। संवेग को अपन प्रदर्शित कर देते हैं बच्चा पी से। तो संवेग पी बराबर सूत्र लिखो। पहला स्टेप क्या होता था कि जिस राशि की हमें विमाएं ज्ञात करनी है या जिस राशि का विमीय सूत्र ज्ञात करना है उसका आप सूत्र लिखो, या ऐसा सूत्र लिखो जिसमें वो राशि आ जाए जिसका हमें विमीय सूत्र ज्ञात करना है बच्चा। तो हमें विमीय सूत्र ज्ञात करना है संवेग का, तो संवेग किस सूत्र में आता है, तो हम जानते हैं संवेग बराबर होता है m इंटू we, ये हमने बचपन से पढ़ा है, आपको पता होगा। कुछ सूत्र जो बेसिक हैं वो तो आपको पता होंगे। अब भौतिक राशियां तो बहुत सारी हैं, हो सकता है कि बहुत सारी भौतिक राशियों के सूत्र आपको अभी पता ना हो, लेकिन जब आप 11वीं की फिजिक्स पढ़ लोगे, 12वीं की फिजिक्स पढ़ लोगे, तो जब आप एग्जाम देने जाओगे नीट का या जेई का, तो आपको सारे सूत्र पता होंगे उस समय तक, ठीक है। तो बस अगर आपको विमाएं ज्ञात करनी है किसी चीज की या विमीय सूत्र ज्ञात करना है, तो आपको क्या होना चाहिए, उस राशि का सिर्फ सूत्र पता होना चाहिए, उस राशि का सिर्फ सूत्र पता होनी चाहिए जिसका हमें विमाएं या विमीय सूत्र ज्ञात करना है। जैसे यहाँ पर हमें विमीय सूत्र संवेग का ज्ञात करना है, तो हम जानते हैं संवेग बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुणा वेग, तो बी बराबर द्रव्यमान की विमा एम और वेग की विमा एल टी माइनस वन। मैंने कहा था याद रखो काम आसान हो जाएगा। तो जो संवेग है, संवेग का विमीय सूत्र हो गया M L T minus one. खत्म कहानी, यही आपका आंसर हो गया। यही क्या हो गया बच्चा आपका। हम आगे बढ़ते हैं फटाफट, वही चल रहा है विभिन्न राशियों के विमीय सूत्र। अब बात कर रहे हैं अपन बल की, तो बल का सूत्र लिखो, बल बराबर क्या होता है, एम ए, एफ बराबर एम ए, तो एफ बराबर एम, तो एम क्या है बच्चा, द्रव्यमान, और ए की विमाएं हमने अभी अभी ज्ञात की थी। इनफैक्ट ए का विमीय सूत्र हमने अभी अभी निकाला था। ए क्या है, त्वरण है, त्वरण का विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस वन। तो द्रव, बल की विमा, बल का विमीय सूत्र हो गया M L T minus two, M L T minus two बच्चा। और इसको भी आप याद रखोगे तो आपका जीवन आसान हो जाएगा, जिंदगी कैसी हो जाएगी, आम जिंदगी से मेंटोस जिंदगी हो जाएगी बच्चा, ठीक है। इसको याद रखने का है। वैसे भी मैं लास्ट में लिख दूंगा आपको एक बार कि किस किस चीज के आप विमीय सूत्र याद रखो तो आपकी जिंदगी आम जिंदगी से मेंटोस जिंदगी हो जाएगी। अगली बात करते हैं अपन कार्य की। तो देखो कार्य के बारे में हम इतना तो जानते ही हैं, आप पढ़े होंगे, कार्य बराबर अपन लिख देते हैं बल इंटू विस्थापन। विस्थापन अभी कार्य के बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं, ठीक है, हम सिर्फ विमीय सूत्र की बात करना है ना, तो अपन ऐसे लिख सकते हैं कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन। तो कार्य बराबर, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन, ऐसे लिख देता हूं यार, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन। तो कार्य को W से प्रदर्शित करते हैं, बल होता है F, विस्थापन होता है S। तो W is equal to बल की बल का विमीय सूत्र कितना हुआ बच्चा, बगल में लिखा है, कौन से गल में, बगल में, M M L T minus two और S विस्थापन क्या होता है बेसिकली, तो हम कहते हैं सर जी विस्था, आप कहेंगे सर जी विस्थापन तो लंबाई ही होता है, तो इसका विमा कितना हो गया बच्चा, L। तो अब देखो जो कार्य का विमीय सूत्र है, बड़े ब्रैकेट में लिखेंगे इसको अपन M, L का उपयोग दो बार हो गया, L इंटू एल, तो L two T minus two, T minus two, ठीक है। इसमें हम कहें द्रव्यमान की विमा बताओ, तो द्रव्यमान की विमा एक है बच्चा, लंबाई की विमा दो है, और समय की विमा कितनी है बच्चा, माइनस दो है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, ये विमा क्या बताती हैं कि द्रव्यमान का उपयोग एक बार हुआ है कार्य के सूत्र में, लंबाई का उपयोग दो बार हुआ है कार्य के सूत्र में, और समय का उपयोग भी दो बार हुआ है, लेकिन कहाँ, बटे में, हर में, ठीक है, मतलब समय से दो बार भाग दिया गया है। तो एक कार्य का विमीय सूत्र हो गया। अपन आगे बढ़ते हैं, कार्य के बाद अपन चलते हैं बच्चा शक्ति पर। किस पर, शक्ति पर। तो शक्ति, भक्ति नहीं बेटा, शक्ति। तो शक्ति बराबर अपन ऐसे लिखते हैं कार्य बटे समय, कार्य बटे समय। तो शक्ति को भी पी से प्रदर्शित करते, कर देते हैं, क्योंकि अंग्रेजों की भाषा में शक्ति को क्या बोलते हैं? पावर। क्या बोलते हैं बच्चा? पावर। तो पावर बराबर क्या हो गया, इसका अपन विमीय सूत्र लिखें तो कार्य का विमीय सूत्र अपन ने अभी अभी लिखा है M L two T minus two, M L two T minus two, और समय का विमा क्या होता है, टी होता है। तो शक्ति का जो विमीय सूत्र होगा, बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे अपन, लिखेंगे M L two T minus three, M L two T minus three बच्चा। अच्छा, यहाँ पर जो अपन ने कार्य का विमीय सूत्र ज्ञात किया था बच्चा, इसको भी याद रखना है, ये अपने लिए बहुत ही अतिशय महत्वपूर्ण है, बहुत काम आता है बच्चा, इसको भी आपको याद रखने का है और इसको भी बच्चा याद रखने का है आपको, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं दाब की। तो दाब को भी अपन पी से प्रदर्शित कर देते हैं, प्रेशर, और दाब बराबर होवे है बल बटे क्षेत्रफल, बल बटे क्षेत्रफल, ठीक है। तो देखिए बच्चा, दाब P बराबर बल की विमा M L T minus two, बल का विमीय सूत्र हो गया बच्चा। और क्षेत्रफल, क्षेत्रफल को अपन क्या कहेंगे, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो लंबाई की विमा भी एल, चौड़ाई की विमा भी एल। तो यहां पर अपन क्या लिखेंगे, लंबाई की विमा एल, चौड़ाई की विमा एल, ठीक है। अब काटा कूटा मचा दो बच्चा, तो यो यो गयो, यो यो गयो। तो दाब का विमीय सूत्र आएगा बच्चा एम एल, नीचे बचा है एक, ऊपर लेके जाओ तो एल की घात माइनस वन और टी की घात माइनस का टू, टी की घात माइनस का टू। तो ये दाब का विमीय सूत्र आ गया बच्चा, ठीक है। तो ऐसे अपन किसी भी राशि का विमीय सूत्र ज्ञात कर सकते हैं, बस उस राशि का हमें सूत्र पता हो। आगे बढ़ते हैं, फिर से अगली राशि अपन को मिली है कोण। तो कोण का सूत्र बताओ, मैं तो भूल गया भाई, मैं भूल गया, मुझे नहीं आता, याद दिलाओ। अरे हमने पहले लेक्चर में ही पढ़ा था, कोण बराबर क्या होता है, कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या, चाप बटे त्रिज्या। अब बताओ चाप क्या है, तो आप कहेंगे सर चाप तो लंबाई ही होती है, चाप क्या होती है, लंबाई होती है, तो उसकी विमा एल। त्रिज्या क्या होता है, हम कहें त्रिज्या भी लंबाई होती है, तो उसकी भी विमा कितनी हो गई, एल। तो एल से एल काटा कूटा मच गया, काटा कूटा मच गया, तो काटा कूटा मच गया, तो ये कितना आ गया एक, ये कितना आ गया एक। तो थीटा किसी भी भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करती है। इसका हम विमीय सूत्र लिखें तो अपन क्या लिखेंगे, m की घात जीरो, एल की घात जीरो, टी की घात जीरो और बची हुई सब की घात जीरो। थीटा बोले तो कोण किसी भी भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करता है, मतलब आ, किसी भी राशि पर निर्भर नहीं करता है, क्योंकि इसकी जो विमा है एल और एल दोनों ही कट गई हैं बच्चा, ठीक है। तो इसकी विमीय सूत्र क्या हुआ, m का घात जीरो, एल का घात जीरो, टी का घात जीरो, ठीक है। और ऐसी राशियों को अपन क्या कहते हैं, ऐसी राशियों को अपन क्या कहते हैं, विमाहीन राशियां, विमाहीन राशियां, विमाहीन राशियां। और विमाहीन राशियां बेटा आगे भी कभी आपको मिले तो जब भी हम कहें विमाहीन राशियां तो कैलकुलेशन के लिए उसकी विमा कितना लिख लिया करो बेटा, वन लिख लिया करो। कितना? वन। ये अपन कहें वन का मतलब हो गया एम की घात जीरो, एल की घात जीरो, टी की घात जीरो, ऐसा। तो कोण एक विमाहीन राशि है, उसकी कोई विमाएं नहीं है। अब देखो अपन कोणीय वेग की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? कोणीय वेग की। तो देखो वेग क्या होता था? वेग होता था विस्थापन बटे विस्थापन बटे समय, समय। अब कोणीय वेग आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो सूत्र मैं बता देता हूं। कोणीय वेग को अपन ओमेगा से प्रदर्शित करते हैं और कोणीय वेग होता है विस्थापन की जगह कोणीय विस्थापन थीटा आ जाता है और ये क्या हो जाता है? समय। अब अपॉन में क्या आता है? समय। तो बेसिकली ये क्या हो गया? कोणीय विस्थापन थीटा क्या है? कोणीय विस्थापन बटे समय, कोणीय विस्थापन बटे समय। तो ओमेगा इज इक्वल टू क्या हो गया? कोणीय विस्थापन थीटा है, समय कितना है? टी। तो कोणीय विस्थापन विमाहीन राशि है तो इसकी विमा अपन वन लिख देंगे और नीचे समय है तो समय की विमा क्या होती है? टी होता है। तो कोणीय वेग का विमीय सूत्र कितना हो गया? टी की घात माइनस वन। और इसको आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं मेरे मित्रों, किस प्रकार से? एम का घात जीरो, एल का घात जीरो, टी का घात माइनस वन, इस प्रकार से लिखा जा सकता है। ठीक है बच्चों, अब देखो अपन बात करते हैं गुरुत्वाकर्षण नियतांक। ठीक है, अब देखो अपन धीमे धीमे आगे बढ़ते जाएंगे। हो सकता है गुरुत्वाकर्षण नियतांक किस सूत्र में आता है वो सूत्र आपको पता हो, और हो सकता है वो सूत्र आपको पता नहीं हो। अगर आपको सूत्र पता है तो अच्छी बात है, और अगर सूत्र पता नहीं है तो मैं बता दूंगा। अभी फिलहाल के लिए मैं बताते चलूंगा सूत्र, लेकिन जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो आपने इलेवेंथ की भी फिजिक्स पढ़ी होगी, ट्वेल्थ की भी फिजिक्स पढ़ी होगी, आपको सभी भौतिक राशियों के बारे में पता होगा, सभी भौतिक राशियों के सूत्र आपको पता होंगे बच्चों। ठीक है, तो जैसे हम कहते हैं गुरुत्वाकर्षण नियतांक। अब मैं सोचता हूं गुरुत्वाकर्षण नियतांक किस सूत्र में आता है, तो हम कहते हैं देखो दो द्रव्यमान अपन लेते हैं, एक द्रव्यमान m1 और दूसरा द्रव्यमान m2, तो इनके बीच की दूरी मान लीजिए कितना है, r है, तो इनके बीच लगने वाला जो बल होता है F, वो होता है G M one M two upon R square, upon R square. ये आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप इलेवेंथ क्लास में ग्रेविटेशन, गुरुत्वाकर्षण करके अध्याय होता है उसमें पढ़ोगे। तो अभी के लिए मान लो ऐसा सूत्र होता है, और अगर पहले से पता है तो अच्छी बात है। अब हमें गुरुत्वाकर्षण नियतांक की विमाएं ज्ञात करनी है। क्या निकालनी है? गुरुत्वाकर्षण नियतांक की विमाएं, या हम कहें विमीय सूत्र।
तो शुरू करें बच्चा। तो हमने सबसे पहले वो सूत्र ढूंढ लिया है जिसमें गुरुत्वाकर्षण नियतांक आता है। यहाँ कैपिटल जी क्या है? गुरुत्वाकर्षण नियतांक। अब देखो अपन क्या करेंगे, यहाँ से जी का मान निकालेंगे। तो यहाँ से बरखुरदार जी बराबर आपको मिलेगा G is equal to F R square upon M one M two, upon M one M two. अब हम एक एक करके सबकी विमाएँ लिखेंगे। तो बल की विमाएँ आप जानते हैं M L T minus two, M L T minus two होती है बच्चा। और आर आर क्या है बच्चा? दो द्रव्यमानों के बीच की दूरी, दूरी का मतलब क्या हो गया? लंबाई। तो लंबाई की विमाएँ एल होती है, लंबाई की विमा होती है एल, और यहाँ दूरी बोले तो आर का वर्ग है तो एल का वर्ग हो गया। बटे यहाँ एम वन एम टू क्या है द्रव्यमान, तो एम वन की भी विमा एल और एम टू की भी विमा कितनी हो गई बेटा? एल, एम हो गई। एम वन की भी एम और एम टू की भी एम। अब देखो यहाँ पर थोड़ा काटा कूटा मच रहा है, एक एम से एक एम उड़ गया, तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक का जो विमीय सूत्र आएगा वो आएगा एम की घात माइनस वन, एल देखो एल की घात तीन और टी की घात माइनस दो। ये विमीय सूत्र हो गया। ये छोटे मोटे एग्जाम्स में कई बार पूछा जा चुका है, जब ये स्टेट पीटी मतलब स्टेट इंजीनियरिंग के एंट्रेंस एग्जाम होते थे या स्टेट पीएमटी होता था तब, ठीक है। अब तो पूछे जाने की संभावना नहीं है, लेकिन जिसका अभी पूछा जाएगा, जैसे इसको भी पूछा गया है बेटा कई बार, लेकिन जिसको भी पूछा जाएगा उसको कैलकुलेट करने का, ज्ञात करने का तरीका बेटा यही होगा। महा आसान है, महा आसान है। चलिए अब देखो, हम्म, मैं क्या करता हूं यहां पर कुछ जो मुख्य राशियां जिनके विमीय सूत्र आपको ज्ञात ज्ञात होने चाहिए, ज्ञात नहीं, ज्ञात तो आप सभी के कर सकते हैं, जिनके विमीय सूत्र आपको याद होने चाहिए वो मैं लिख देता हूं फटाफट। जैसे मूल राशियों के तो आपको पता है ही, hello hi how are you, खाना खा के जाना, इधर ध्यान दो। मूल राशियों के तो आपको पता है ही। मूल राशियों के बाद देखो जैसे वेग है, वेग का विमीय सूत्र मैं लिख देता हूं, ये होता है एल, अच्छे से लिखो Amit, L T minus one. अगर ये आपको याद है तो आपका जीवन आसान हो जाएगा। त्वरण, अगर ये आपको याद है तो आपका जीवन आसान हो जाएगा बच्चा, एल टी माइनस टू। और इससे भी बड़ी बात है कि इससे भी महत्वपूर्ण चीज है बच्चा बल का। किसका? बल का। बल का होता है M L T minus two, M L T minus two. इसके बाद आता है बेटा कार्य, ठीक है, किसका बेटा? कार्य का। और कार्य आप जानते हैं ऊर्जा के बराबर होता है। आपने नाइन्थ क्लास में कार्य ऊर्जा प्रमेय पढ़ी होगी, जिसमें अपन कहते हैं समस्त बलों द्वारा किया गया कार्य बराबर गतिज ऊर्जा में परिवर्तन। तो कार्य और ऊर्जा बराबर होती है, कार्य, ऊर्जा, ऊष्मा, ये सब बराबर होती हैं। तो इन सब का जो विमीय सूत्र होता है बच्चा, बराबर नहीं होती, मतलब इनके विमीय सूत्र बराबर होते हैं। कार्य, ऊर्जा और ऊष्मा, इन सब के विमीय सूत्र बराबर होते हैं। और ये कितना हो जाएगा, होता है बच्चा M L two T minus two, M L two T minus two, ठीक है। और उसके बाद आप चाहो तो संवेग का याद रख लेना, एक संवेग, तो ये तीन चार सूत्र आप याद रख लेंगे ना तो आपका काम आसान हो जाएगा। M L T minus one, तो ये सूत्र अगर आप याद रखेंगे तो काम आसान हो जाएगा, ठीक है। और फिर अपन यहाँ पर एक पॉइंट रखते हैं, लिखते हैं कि सभी संख्याएं, सभी संख्याएं विमाहीन होती हैं, विमाहीन होती हैं, ठीक है। जैसे अपन ने कहा पाई, दस, कुछ भी, दो हज़ार बाईस, कोई भी संख्या है, ई दो दशमलव सात पाँच तीन दो, कोई भी संख्या है, सभी संख्याएं कैसी होंगी बेटा? विमाहीन, ठीक है। ये सब सभी संख्याएं विमाहीन होती हैं। और विमाहीन की विमा आप क्या लिख लोगे बच्चा? वन। कोई भी राशि अगर विमाहीन है तो इसकी विमाएं आप ऐसे लिख सकते हैं, m की घात जीरो, एल की घात जीरो, टी की घात जीरो, या इसको आप डायरेक्ट वन भी लिख सकते हैं। अपन आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए अपनी कहानी है विमाओं के नियम। विमाओं से जुड़े कुछ नियम होते हैं, उनकी अपन चर्चा कर लेते हैं। तो देखो बच्चा, हम कहते हैं दो या अधिक राशियों को तभी जोड़ा या घटाया जा सकता है जब उनकी विमाएं समान हो। देखो बेटा, दो राशियों को अपन जोड़ रहे हैं, घटा रहे हैं, तो हम ये तभी कर सकते हैं जब उनकी विमाएं कैसी हो, समान हो, वो समान प्रकार की राशियां हो। जैसे लंबाई में आप लंबाई जोड़ोगे, द्रव्यमान में आप द्रव्यमान जोड़ोगे, ठीक है। ऐसा कर सकते हो क्या कि हम कहें बताइए पाँच मीटर प्लस छः किलो, बताओ कितना हो गया? पाँच मीटर प्लस छः किलो। आप बोलोगे पगलाइल हो क्या, हम कभी मीटर में किलोग्राम जोड़ सकते हैं? नहीं जोड़ सकते हैं, समझ गए। तो इनको अपन नहीं जोड़ सकते हैं क्योंकि इसका विमाएं अलग है, ये लंबाई है और एक किलोग्राम है, ठीक है। तो हम कहते हैं कोई भी दो राशियां उनको हम तभी जोड़ या घटा सकते हैं जब उनकी विमाएं कैसी हो, समान हो। हाँ, लंबाई में आपको जोड़ना है घटाना है तो लंबाई को ही घटाओ। जैसे हम कहें दो मीटर है और प्लस छः मीटर करो तो आप बिल्कुल कह दोगे आठ मीटर आएगा। लेकिन हम कहें दो मीटर प्लस छः किलोग्राम, नहीं, इनको ऐड अपन नहीं कर सकते, ठीक है। तो समझ रहे हैं, पहले पहला नियम क्या है? पहला नियम यह है बच्चा कि दो या अधिक राशियों को तभी जोड़ा या घटाया जा सकता है जब उनकी विमाएं कैसी हों बच्चा, समान हो, ठीक है। दूसरा, हम कहें यदि दो राशियां बराबर हैं तो उनकी विमाएं भी समान होंगी। दो राशियां बराबर हैं तो उनकी विमाएं भी समान होंगी। तो ये तो कोई नई बात नहीं है, ये कोई नई बात नहीं है। जैसे हमने कहा दो राशियां बराबर हैं, हमने कहा ए बराबर किसके है, ए बराबर किसके है, बी के। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ए माइनस बी बराबर जीरो, ए माइनस बी बराबर जीरो। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर अपन ए में से बी को घटा रहे हैं, ए में से बी को घटा रहे हैं। तो ए में से बी को अपन तभी घटा सकते हैं जब दोनों की विमाएँ कैसी हों बच्चा, समान हो। देखो ए में से बी को घटा रहे हैं तो हम दो राशियों को कब घटा सकते हैं, जब दोनों की विमाएँ कैसी हों बच्चा, समान हों। ठीक है, तो हम कहते हैं कि यदि दो राशियाँ बराबर हैं तो उनकी विमाएँ भी समान होंगी, वो इस तरीके से आप देख सकते हो। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर हम कोई भी एक राशि है ए, दूसरी राशि है बी, इनको हम जोड़ें या घटाएं, ठीक है, तो ऐसा हम तभी कर सकते हैं जब इनको जोड़ या घटा अपन तभी सकते हैं जब ए व बी की विमाएँ समान हों, विमाएँ समान हों। ठीक है, तो ये नियम है। और दूसरा हम कहें अगर ए और बी बराबर हैं, ए और बी बराबर हैं तो ऑब्वियसली बेटा उनकी विमाएँ भी बराबर होनी चाहिए। तो एक तो यो नियम है। अब देखो बच्चा, उदाहरण पर अपन थोड़ी देर में आते हैं, उससे पहले हमें एक दो नियम और पढ़ने होंगे। वो नियम इसमें हैं या नहीं है, कहाँ गई? अच्छा ये स्लाइड है, स्लाइड तुम मेरे साथ आओ, स्लाइड तुम क्या करो मेरे साथ आओ, बस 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 इधर। ठीक है, अगला अपना नियम है गणितीय फलनों से संबंधित विमाओं के नियम। ठीक है, गणितीय फलनों से संबंधित विमाओं के नियम। तो देखो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है मैं समझाता हूं आपको। हम्म, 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 तो इसका मतलब ये हुआ बच्चा, जैसे हमने कहा कभी y is equal to ऐसे लिखा हुआ है साइन ऑफ यहाँ कुछ भी, यहाँ इसके अंदर क्या लिखा हुआ है कुछ भी, साइन थीटा, मतलब कुछ भी लिखा होता है, sine x, sine x square, तो इसके अंदर कुछ भी लिखा है, तो दिस कुछ भी मस्ट बी डायमेंशनलेस। ये जो कुछ भी है बच्चा, कुछ भी, ये वास्तव में क्या होना चाहिए, ये कोण होना चाहिए। साइन अपन किसका लेते हैं, कोण का। जो कुछ भी है वो क्या होगा, कोण होगा। और कोण कैसी राशि होती है, विमाहीन। कोण कैसी राशि होती है बच्चा, विमाहीन। तो आप कहेंगे कि यहाँ साइन के अंदर कुछ भी लिखा है वो राशि कैसी होनी चाहिए बच्चा, विमाहीन होनी चाहिए। तो दिस कुछ भी मस्ट बी विमाहीन, विमाहीन। अब देखो अपन यहाँ पर साइन के अंदर कुछ भी कोण लिखेंगे तो कोण लिखने के बाद आपको एक संख्या मिलेगी। मान लीजिए यहाँ लिखा होता साइन 30, तो 30 डिग्री क्या हुआ, साइन 30 डिग्री, तो 30 डिग्री कोण हुआ। कोण कैसा होता है, विमाहीन। हमने अभी अभी पढ़ा था कोण एक विमाहीन राशि होती है।
ठीक है, अब साइन तीस का मान कितना आएगा, एक बटे दो। एक बटे दो क्या है, संख्या। एक बटे दो क्या है बच्चा, संख्या है। तो संख्या भी क्या कैसी होती है बच्चा, विमाहीन होती है, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि कोई भी संख्या एक विमाहीन राशि होती है। अगर इसमें कंफ्यूजन है तो मैं और लिख के बता देता हूँ, यहाँ पर साइड में खोपचे में आप ध्यान देना, किसमें, खोपचे में, कि जैसे अपन ने कभी कहा कि आपको दिया गया कुछ भी y is equal to, मतलब कुछ भी दिया है साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी डिग्री, तो सिक्सटी डिग्री क्या है बच्चा, कोण है, क्या है, कोण है, तो इसको विमाहीन होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। और y equal to sine sixty की वैल्यू कितनी आएगी, रूट थ्री बाई टू आएगी। तो रूट थ्री बाई टू क्या है बच्चा, संख्या है, तो संख्या को भी क्या होना चाहिए, विमाहीन होना चाहिए। तो हमारा नियम ये हो गया बच्चा, जो यहाँ पर अपन ने लिखा है साइन के अंदर कुछ भी लिखा है वो विमाहीन होना चाहिए, और इसके बाद यहाँ पर जो मान निकल के आएगा इसका, ये भी कैसा होगा बच्चा, विमा विमाहीन होगा। समझे कि नहीं समझे, समझ गए, ठीक है। और इस साइन के लिए ही नहीं, कोई भी भौतिक राशि है, ठीक है। जैसे अपन यहाँ पर दूसरा एग्जांपल लेते हैं, जैसे हमने कहा कुछ भी लिखा है y is equal to ten, और टेन के अंदर इधर कुछ भी लिखा हुआ है, क्या लिखा है, कुछ भी अगर लिखा है, तो सबसे पहले अपन क्या कहेंगे, दिस कुछ भी मस्ट बी विमाहीन, ठीक है। और उसके बाद अपन कहेंगे यहाँ पर जो मान निकल के आएगा किसका, टेन का, ये भी विमाहीन होगा। अब ये टेन ही नहीं, साइन हो, कॉस हो, टेन हो, सेक हो, कुछ भी हो, कुछ भी हो, सबके लिए लागू है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हुए अपन अगली बात करते हैं, अगला नियम इसमें, जैसे हमने कहा बाई बराबर इधर लिखा है लॉग ऑफ, लॉग ऑफ यहाँ लॉग के अंदर कुछ भी लिखा हो। अब बताओ लॉग के अंदर क्या होगा, संख्या होता है लॉग टू, लॉग फाइव, लॉग सत्रह, ठीक है। तो लॉग के अंदर जो भी चीज लिखा हुआ है कुछ भी, तो इस कुछ भी को क्या होना चाहिए बच्चा, विमाहीन, विमाहीन होना चाहिए। और इसका जो मान निकल के आएगा, अपन किसी भी संख्या का लॉग लेते हैं तो आपको कुछ कुछ मान मिलता है, तो ये जो मान आएगा वो एक संख्या होगी, तो ये भी क्या होता है बच्चा, ये जो टोटल मान आएगा, टोटल मान आएगा तो वो भी कैसा होना चाहिए बच्चा, विमाहीन होना चाहिए, विमाहीन होना चाहिए। हम अगर चाहो तो ऐसे लिख देते हैं जैसे log of a x square plus five t plus कुछ भी लिखा हुआ है, बी लिखा हुआ है, बी लिखा हुआ है, तो हम ये कह रहे हैं कि इसका जो पूरा मान आएगा, इसका जो पूरा मान आएगा ये तो विमाहीन होगा ही, विमाहीन होगा ये, और साथ साथ जो x square plus five t plus b है बच्चा, ये भी विमाहीन होगा, ये भी कैसा होगा बरखुरदार, विमाहीन होगा। सिंपल बात है, समझ गए होंगे बच्चा आप। इसी प्रकार से y इक्वल टू मान लीजिए हमने कहा e की पावर इधर कुछ भी लिखा हुआ है, e की घात कुछ भी।
तो अब आप कहेंगे कि जो कुछ भी है ये विमाहीन होना चाहिए, और उसके साथ साथ जो इसका मान निकल के आएगा पूरे का, ये पूरा मान भी विमाहीन होना चाहिए, विमाहीन होना चाहिए, विमाहीन होना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ नियम है, ठीक है, किससे, गणितीय फलनों से संबंधित। अब चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए अपना एक उदाहरण है, उदाहरण है पिछले साल पूछा, मतलब पिछले साल ही नहीं, पिछले सालों में पूछा गया उदाहरण है, ठीक है। अब नीट में पूछा गया था, जेई में पूछा गया था, ये हमको याद नहीं है, लेकिन ये पूछा गया था, हमने वहीं से उठाया है। तो देखो आपको कहा जाता है अल्फा अपॉन टी स्क्वायर बराबर है F V plus beta upon X square के, जहां पर v वेग है, t समय है, x विस्थापन है, तो अल्फा व बीटा की विमाएं ज्ञात कीजिए। अल्फा व बीटा की आपको विमाएं ज्ञात करनी है। तो देखो अल्फा अपॉन टी स्क्वायर, मैं इसको ऐसे लिख लूं क्या, alpha upon T square minus F into V plus beta upon X square बराबर जीरो, बराबर जीरो, ऐसे मैंने लिख लिया। अब देखो हम इन पदों को आपस में घटा रहे हैं या जोड़ रहे हैं, ठीक है। तो यहां से अपन क्या कहेंगे, विमाएं किसकी, अल्फा अपॉन टी स्क्वायर की विमाएं बराबर होनी चाहिए एफ इंटू वी की विमाओं के बराबर होना चाहिए बीटा अपॉन एक्स स्क्वायर की विमाओं के। अपन ने नहीं कहा था अभी कि किन्हीं भी दो राशियों को हम तभी जोड़ या घटा सकते हैं जब उनकी विमाएं समान हों, बरोबर। तो चलिए अब देखो सबसे पहले अपन किसकी विमाएं निकाल लेते हैं, अल्फा की। तो अल्फा की विमाएं ज्ञात करने के लिए आप इस चीज को उठा लो, इस चीज को अपने साथ ले लो। तो अल्फा की विमा आप ऐसे लिख सकते हैं, alpha is equal to F into V upon into T square, into T square. अब मैंने कहा था ना कि कुछ विमाएं अगर आपको याद है तो अपनी जिंदगी आसान हो जाती है। एफ क्या है बच्चा, बल। एफ क्या है, बल, देखो लिखा हुआ है, मैं नहीं कह रहा हूं, मैं अपने मन से नहीं कह रहा हूं, एफ सवाल में दिया गया है बल। तो बल की विमाएं होती हैं M L T minus two, M L T minus two into V क्या है, वेग, वेग की विमा एल टी माइनस वन और टी क्या है, टी समय है, तो इसकी विमा कितनी हो गई, टी स्क्वायर, कितनी हो गई, टी स्क्वायर। तो इसी प्रकार से अल्फा की जो आपको अल्फा का विमीय सूत्र मिलेगा, ये मिल गया एम एल कितने बार हो गया, दो बार, एम एल स्क्वायर टी की घात टी की घात माइनस दो से माइन प्लस दो उड़ गया, टी की घात कितना बचा है बच्चा, माइनस का वन। तो ये विमाएं विमीय सूत्र मिल गया आपको किसका, अल्फा का। अब अपन चलते हैं बीटा का। तो बीटा के लिए आप इस इसको उठा लो, इस वाली चीज को साथ ले लो तो आपको बीटा का विमीय सूत्र मिल जाएगा। तो अपन अगले पन्ने पे लिखते हैं कि बीटा अपॉन एक्स स्क्वायर इसकी विमाएं बराबर होना चाहिए एफ इंटू वी के, मतलब बीटा की विमाएं बराबर हो जाएंगी F into V into X square के। तो एफ की विमाएं M L T minus two, L T minus one वेग का, और एक्स क्या है बच्चा, एक्स विस्थापन था शायद, एक्स क्या था बच्चा, विस्थापन, देख लो, हो हो एक्स विस्थापन, विस्थापन क्या होता है बच्चा, लंबाई ही होती है, तो उसकी विमाएं कितनी हो गई हैं, एल टू। तो बीटा की विमाएं हो गई हैं बच्चा एम एल और एल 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 एल, कितने एल, चार L, L to the power four और T to the power minus का थ्री। तो ये बीटा के विमीय सूत्र हो गया। आसान कहानी है या नहीं है? अल्फा और बीटा दोनों की विमाएं हमें मिल गई हैं बच्चों। अब अपन अपनी कहानी को और आगे बढ़ाते हैं, और आगे बढ़ाते हुए कहानी देखो, कहानी देखो। सवाल है आपका, ये भी सवाल पूछा गया है पिछले एग्जाम्स में। आपका सवाल है P minus A upon V square into V minus V equal to N R T में ए बी की विमाएं ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखो बच्चा, जो P होता है वो दाब है, ये सूत्र आप आगे पढ़ोगे, P होता है दाब होता है, ऐसा सवाल में दिया जाएगा। इस V क्या है, ये V कैपिटल V है बेसिकली, तो यहाँ पर जो V है वो आयतन है, V क्या है, आयतन, ये सवाल में दिया हुआ है, V आयतन है। R गैस नियतांक है, T क्या है बच्चा, ताप है, ठीक है। R को अपन क्या कहते हैं, gas constant, universal gas constant, और T क्या है बच्चा, दिस इज टेम्परेचर. टेम्परेचर बोले तो पाप, आ, पाप नहीं, ताप, ताप, पाप, पापी तो तुम हो, हम जानते हैं। अब देखो यहां पर देखना, आप दाब में इस टर्म को क्या कर रहे हैं बच्चा, घटा रहे हैं, P minus A upon V square. तो इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ बरखुरदार, कि जो P की दाब की विमाएं हैं वो A बटे V स्क्वायर की विमाओं के बराबर होने का मांगता है, बरोबर। तो A की विमाएं कितनी हो गई, P into V square, P into V square. तो A बराबर P क्या है, दाब। दाब को अगर आपको सूत्र नहीं पता है तो ऐसे लिख लो, बल बटे क्षेत्रफल, बल बटे क्षेत्रफल, दाब का सूत्र यही होता है भाई, बल बटे क्षेत्रफल। और इंटू भी, भी तो आप जानते हैं आयतन, भी क्या है आयतन। अब चलिए अपन विमाएं लिखते हैं सभी की, साथ देना मेरा, बड़ा आसान काम हो गया। देखो मैंने कहा बल का विमा तो आप याद रखो, तो बल का विमीय सूत्र होता है बरखुरदार M L T minus two, M L T minus two. क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई बोले तो एल स्क्वायर, और आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, तो आयतन की विमाएं कितनी हो गई, एल क्यू। आयतन की विमाई लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, तो एल तीन बार आया लंबाई, और इसकी घात कितना है बच्चा, दो है। अब आप काटा कूटा मचा लो तो आपको एक ही विमाएं मिल जाएंगी। तो देखो मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो एम बड़ा ब्रैकेट लगाओ, एम एल की घात इधर छः और एक सात माइनस दो, तो एल की घात कितना बचेगा बच्चा, पाँच, और टी की घात माइनस का दो, बरोबर ऐसा, ठीक है। अब इसके बाद अपन बात कर लेते हैं बी की विमाएं। तो इस खोपचे में अपन बी की विमाएं ज्ञात कर लेते हैं। बी की विमाएं ज्ञात करना बहुत आसान है। देखो तो ये वी है, वी, वी में से बी को अपन घटा रहे हैं, वी में से बी को घटा रहे हैं, इसका मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ मित्रों कि वी आयतन और बी की विमाएं कैसी होनी चाहिए बेटा, बराबर होनी चाहिए। आयतन और बी की विमाएं बराबर होनी चाहिए। आयतन की विमाएं लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, समझ गए। तो जो बी का विमीय सूत्र आएगा बच्चा वो कितना लिख सकते हैं आप ऐसे, M zero L zero T नहीं, एम जीरो एल की घात तीन और टी की घात जीरो, समझ गए ऐसा। तो ये ए और बी की विमाएं मिल गई हैं। मुझे आशा है इन चीज़ों को समझते चल रहे होंगे मित्रों। चलिए अब देखो ये आपका होमवर्क है, सॉल्व करके आंसर कमेंट सेक्शन में बताना। सॉल्व करके आंसर क्या करना, कमेंट सेक्शन में बताना। और आपने गलत आंसर बताया तो बेटा पाप लगेगा, मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं साधु आदमी हूँ। तो देखो ये मैं बता देता हूँ क्या चीज़ क्या है। यहाँ पर एफ बल है, एफ क्या है बच्चा, बल, ठीक है, तो आपको परेशानी ना हो। वी क्या है बच्चा, वेग है, वी क्या है, वेग। और तो टी समय है, टी क्या है बच्चा, समय, टी क्या है, समय, ठीक है। अच्छा चलो मैं करवा देता हूँ इसको, टी क्या है, समय है। अब आप देखिए कहानी क्या है कि पहला चीज कि यहां पर आप देखो इस साइन के अंदर बीटा इंटू टी लिखा हुआ है, साइन के अंदर क्या लिखा हुआ है, बीटा इंटू टी। तो बीटा इंटू टी जो भौतिक राशि है ये कैसी होनी चाहिए, विमाहीन। कैसी होना चाहिए बच्चा, विमाहीन। विमाहीन का मतलब इसका विमा एक के बराबर कर दो, किसके बराबर कर दो, एक के बराबर। मैंने आपको बोला है विमाहीन का मतलब विमा किसके बराबर कर दो, एक के। अब आ जाइए सल्टा देते हैं अपन इसको, तो बीटा की विमाएं लिखने हैं तो बीटा बराबर हो गया वन अपॉन टी, वन अपॉन टी। और इसका अगर आपको विमीय सूत्र लिखना है तो बीटा बराबर, बीटा का विमीय सूत्र हो जाएगा वन अपॉन टी। समय है तो समय की विमा क्या होती है बच्चा, कैपिटल टी। तो विमीय सूत्र अगर आपको लिखना है तो एम का घात जीरो, एल का घात जीरो, टी का घात माइनस वन, क्योंकि ये सॉल्व होके माइनस वन ही आ जाएगा। समझ ला का भाव, समझ ला ना, वेरी गुड। अब अपन बात कर लेते हैं, देखो और आगे बात कर लेते हैं, समझ गए ना। ये हमने अभी अभी प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि इसके अंदर जो भी चीज लिखी है विमाहीन होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए बच्चा, विमाहीन। और विमाहीन की विमा कितनी कर दिया करो बच्चा, वन। अब देखो मेरी ये, मेरे प्रिय दुष्ट मित्रों कि अब मैंने आप तो आपको बताया था ये वाली जो राशि है ये भी कैसी हो जाएगी, ये भी विमाहीन हो जाएगी, ये भी विमाहीन हो जाएगी। अब इसका मतलब ये हुआ बच्चा, इसका मतलब हुआ अल्फा बराबर हुई गवा किसके, एफ अपॉन वी स्क्वायर के, एफ अपॉन वी स्क्वायर के, बरोबर। ये तो विमाहीन है, विमाहीन की विमा कितना कर दो, एक। देखो लिख भी देता हूं, वो इधर की सारी चीज विमाहीन हो गई ना बच्चा, यो वाली चीज कैसी हो गई है, विमाहीन, तो उसकी विमा कितना कर दोगे, वन कर दोगे, तो अल्फा बराबर कितना हो गया, F upon V square into one. अब एफ की वी की विमा जानते हो तो कम से कम, कम से कम बच्चा अब आप इसका आंसर प्लीज हमको बता देना, अल्फा का विमीय सूत्र, हम आपसे ये उम्मीद करते हैं, ठीक है। चलिए हम कहानी को तबड़क तबड़क आगे बढ़ाते हैं बच्चा। आगे बढ़ाते हुए ये भी आपका होमवर्क है। अच्छा ये तो अब होमवर्क है बच्चा। हिंट, हिंट दूं? अच्छा हिंट से पहले मैं इस, इसको बता दूं कि क्या चीज़ क्या है। एफ बल है, एफ बल है, भी वेग है, भी वेग है, और ये वाला भी वेग है, सही है। ये टू पाई तो संख्या विमाहीन होती ही है, तो आपको अल्फा और बीटा की विमाएं ज्ञात करनी है। मैं हिंट दे देता हूं, तो लॉक के अंदर जो चीज़ लिखी है ये विमाहीन होगी बच्चा, ये कैसी होगी, विमाहीन। उसके साथ साथ मेरे दुष्ट मित्रों यहाँ पर ये लॉग का जो मान आएगा वो भी क्या होगा, विमाहीन होगा, समझ गए। तो बीटा की विमाएं आपको यहाँ से मिल जाएंगी, कहाँ से, कि two pi beta upon V square, ये विमाहीन राशि होगी तो उसकी विमाएं कितना कर दो, वन। अब इसमें से भी, इसमें से भी टू पाई विमाहीन होता है क्योंकि ये संख्याएं हैं और संख्याएं विमाहीन होती हैं, इसका मतलब बीटा की विमाएं किसके बराबर हो जाएंगी, वी स्क्वायर के। यहाँ पर स्क्वायर लगाओ भाई, क्यों स्क्वायर क्यों छोड़ दिया ऐसा। तो यहाँ से तो आप पहले बीटा की विमाएं ज्ञात करके बताना, और फिर उसके बाद बचेगा क्या, उसके बाद हमारे पास बचेगा, ध्यान दो ध्यान दो, अरे सो गए सो गए दुष्टों पापियों अधर्मियों, रावण, इधर ध्यान दो, रावण नहीं रावणों, तुम झुंड में हो ना, एक होता तो कहते रावण।
ऐसा। अब देखो बीटा की विमाएं यहाँ से अपन को मिल गई होंगी, तो बीटा की विमाएं यहाँ रखना, एफ और वी की विमाएं जानते हैं, अल्फा की विमाओं का बच्चा आंसर कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। चलिए अपन आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब देखो आगे बढ़ते हुए अपनी अगली कहानी, अगली कहानी ध्यान देना। यहाँ पर एक पॉइंट है, यहाँ पर क्या है बच्चा, एक पॉइंट है। पॉइंट क्या है, हम कहते हैं यदि कोई सूत्र या व्यंजक विमीय रूप से सही है तो यह जरूरी नहीं है कि वह सूत्र सही ही हो, किंतु व्यंजक विमीय रूप से गलत हो तो 100% गलत होगा। कहने का मतलब यह है बच्चा कि अगर कोई सूत्र, कोई सूत्र विमीय रूप से गलत हो तो वो 100% गलत होगा। विमीय रूप से कैसा है, गलत, तो 100% गलत होगा। लेकिन विमीय रूप से कोई सूत्र सही है तो ये जरूरी नहीं है बेटा कि वो सूत्र सही ही हो, ठीक है। उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए मैं आपको बताता हूं, जैसे हम किसी ने लिख दिया, किसी ने लिख दिया कि F बराबर, F बराबर होता है m into, M square into A. देखो हम वैसे तो जानते ही हैं ना, F बराबर माँ होता है, फादर बराबर मदर, ऐसा F बराबर एम ए होता है। लेकिन किसी ने हमको ऐसा बताया, किसने बताया, किसी ने। अब हमें ज़्यादा जानकारी नहीं थी, हमने कहा हमको बीमाएं आती हैं, क्या आती हैं, बीमाएं आती हैं हमको, ठीक है। तो हम बीमाओं से चेक करके देखते हैं कि ये सूत्र सही हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तो अपन चेक करते हैं बीमाएं से। तो देखो ये दोनों राशियां आपस में बराबर हैं। अगर दो राशियां आपस में बराबर हैं तो हमने पढ़ा है उनकी विमाएं भी बराबर होंगी बच्चों। तो F की विमा इसकी विमाएं कैसी होनी चाहिए बच्चा, बराबर होना चाहिए। तो F की विमाएं लिखो, तो F की विमाएं कितनी हो गई, तो आप जानते हैं M L T minus two, M A square की विमाएं लिखो, एम स्क्वायर ए की विमाएं लिखो, तो एम स्क्वायर ए, तो एम स्क्वायर ए की विमा एम दो बार आ गया भाया, तो एम स्क्वायर और ए की विमा होती है L T minus two, A की विमा एल टी माइनस टू। तो आप देखो एम ए स्क्वायर का विमीय सूत्र कितना आया, M square L T minus two, और एफ का विमीय सूत्र है M L T minus two. क्या बताओ समीकरण एक और दो बराबर हैं? समीकरण एक और दो बराबर हैं क्या? आप कहेंगे नो सर, नक्को नक्को, समीकरण एक और दो बराबर नहीं है। इसका मतलब हुआ कि एफ की और एम स्क्वायर ए की विमाएं बराबर नहीं है। तो हमने कहा कि हम कहेंगे कि ये समीकरण विमीय रूप से सही है क्या? हम कहें नहीं, ये समीकरण विमीय रूप से सही नहीं है, क्योंकि विमीय रूप से सही होने के लिए इन दोनों की विमाएं आपस में बराबर होना चाहिए था। तो हम कहेंगे ये वाला सूत्र विमीय रूप से सही नहीं है, ये वाला सूत्र जो है वो विमीय रूप से।
विमीय रूप से सही नहीं है। और अगर ये विमीय रूप से सही नहीं है तो यह हंड्रेड परसेंट गलत है। हंड्रेड परसेंट क्या है बेटा? गलत है। हंड्रेड परसेंट गलत है भी लिख देता हूं मैं, ठीक है। अब देखो इसका अगला पॉइंट, अगला पॉइंट हम कहें कि मान लीजिए कोई सूत्र विमीय रूप से सही है, कोई सूत्र विमीय रूप से सही है। उदाहरण के लिए हमने कहा, हमने क्या कहा, कोई हमें बता रहा था, हमको तो कुछ पता ही नहीं था, हम बच्चे थे, हम क्या थे, बच्चे, नन्हे मुन्ने, नन्हे मुन्ने बच्चे आपकी तरह, बट आप नन्हे मुन्ने के साथ प्यारे बच्चे भी हो। मैं नन्ना मुन्ना, मैं भी प्यारा ही रहा हूँगा यार, क्या पता। अच्छा ध्यान दो, टाइम पास नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि अपन को एग्जाम पास करना है ना। तो अब देखो अपन बात करते हैं, जैसे हमें दिया गया हो, मान लीजिए F बराबर, किसी ने हमको बताया कि F बल का सूत्र होता है F बराबर टू एम ए, F बराबर कितना होता है टू एम ए, F बराबर टू एम ए, ऐसा हमें किसी ने बताया कि बल का सूत्र होता है। तो मैंने कहा रुको रुको, मुझे विमाएँ आती हैं, विमाएँ आती हैं, हम विमा से चेक करके देख लेते हैं सही है कि नहीं है। तो अब हम कहेंगे F की विमाएँ लिखो, तो F की विमाएँ तो बच्चा आप जानते हो कि F की विमाएँ क्या होती हैं, अरे जानते कि नहीं जानते इतना, तो आप कहेंगे यस हम जानते हैं। F का विमीय सूत्र होता है M L T minus two, M L T minus two. अब two M A, two M A, तो टू एम ए में बच्चा क्या सीन है, ये टू तो विमाहीन होता है, टू क्या होता है बच्चा, विमाहीन संख्या है। अब m है द्रव्यमान, तो इसका विमा कैपिटल M और ए क्या है, ए का विमीय सूत्र होता है L T minus two, L T minus two, L T minus two. तो F का विमीय सूत्र है समीकरण नंबर ए और इसको हमने कहा समीकरण नंबर बी। क्या समीकरण ए और बी बराबर हैं? तो आप कहेंगे यस, समीकरण ए और बी दोनों बराबर हैं। मतलब ए और बी कैसे हैं बच्चा, बराबर हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ये सवाल या दिया गया समीकरण, ये दिया गया समीकरण विमीय रूप से सही है। दिया गया समीकरण विमीय रूप से सही है, क्योंकि विमीय रूप से सही होने के लिए अपन ने क्या किया, विमाएं चेक की, तो F की विमाएं और टू एम ए की विमाएं कैसी आ गई हैं, दोनों की विमाएं बच्चा देखो, आप अपनी खुद की पर्सनल आंखों से देखो बच्चा कि F और टू एम ए की विमाएं कैसी आ गई हैं, बराबर आ गई हैं। तो विमीय रूप से सही है या नहीं है, तो हम कहेंगे ये दिया गया जो समीकरण है, दिया गया समीकरण विमीय रूप से सही है। मैं कहाँ लिख दूं इसको, तो इधर लिख देता हूं खोपचे में, विमीय रूप से सही है। अब आप बताओ, मुझे तो पता नहीं था बचपन में कि F बराबर क्या होता है, लेकिन आपको तो पता है। तो आप सभी को पता है कि बल का जो वास्तव में सूत्र होता है वो होता है F बराबर ma, लेकिन यहाँ क्या लिखा है, F बराबर टू एम ए। तो ये विमीय रूप से तो सही है, लेकिन क्या वास्तव में सही सूत्र है? आप कहेंगे नहीं, वास्तव में सही सूत्र नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं, हम सभी जानते हैं F बराबर क्या होता है, ma। तो अब इस पॉइंट का मतलब आपको समझ में आ गया होगा क्या, कि अगर कोई, अगर कोई सूत्र या व्यंजक विमीय रूप से सही है तो यह जरूरी नहीं है कि वह सूत्र सही ही हो, सही ही हो, किंतु, किंतु व्यंजक विमीय रूप से गलत है तो वह शत प्रतिशत गलत होगा। हंड्रेड परसेंट कैसा होगा बच्चा, गलत सूत्र ही होगा। हम आगे बढ़ें बच्चों, ठीक है। तो इस बात का मतलब मुझे आशा है आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब देखो, विमीय विश्लेषण की सहायता से संभावित सूत्र ज्ञात करना, बोले तो रफ सूत्र ज्ञात करना। देखो, विमीय विश्लेषण से अपन सही सूत्र ज्ञात नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए अपन संभावित सूत्र ज्ञात करते हैं। सही सूत्र क्यों ज्ञात नहीं कर सकते हैं? अब देख लेना, मान लीजिए, मान लीजिए अपन, अच्छा आप सिंपल पेंडुलम कुछ ऐसे जानते हैं, कौन सा सूत्र जानते होंगे आप, ठीक है। अच्छा ये तो जानते होंगे कि गतिज ऊर्जा बराबर हाफ एम वी स्क्वायर होता है। गतिज ऊर्जा बराबर क्या होता है बच्चा, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, ये तो आप जानते ही होंगे, ठीक है। अब विमीय रूप से अगर हम ज्ञात करते सूत्र को या देखें तो विमीय रूप से बताओ ये वाला सही है कि नहीं है सूत्र, चार एम वी स्क्वायर, या विमीय रूप से काइनेटिक एनर्जी बराबर पाई एम वी स्क्वायर, या विमीय रूप से हम कहें काइनेटिक एनर्जी बराबर कुछ भी thirty seven M V square, तो विमीय रूप से तो ये सभी सही होंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका, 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 इसका विमा में कोई रोल आएगा नहीं, ठीक है। तो जो गतिज ऊर्जा की विमाएँ हैं वो किसके बराबर होंगी, एम वी स्क्वायर के बराबर। तो आप चाहे ये वाला सूत्र उठाओ तो गतिज ऊर्जा की विमाएँ एम वी स्क्वायर के बराबर हैं, या आप यो वाला सूत्र उठाओ तो गतिज ऊर्जा की विमाएँ अभी भी एम वी स्क्वायर के बराबर हैं। आप इसको उठाओ गतिज, गतिज ऊर्जा की विमाएँ एम वी स्क्वायर के बराबर होंगी, इसको उठाओ तो भी, ठीक है। लेकिन इन कॉन्स्टेंट्स का क्या करें, जो आगे नियतांक हैं, नियत संख्याएँ, इनका क्या करें? तो इसमें से कौन सा सही होगा, हाफ सही होगा, फोर सही होगा, पाई सही होगा, थर्टी सेवन सही होगा, ये अपन पता नहीं कर सकते। ऑल दो अपन को पता है कि गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है एक बटे दो एम बी स्क्वायर, ये वाला सूत्र सही है, ठीक है। लेकिन अगर विमीय रूप से कोई कहे चेक करो यहाँ फोर आ रहा है, तो हम फोर के बारे में बता सकते हैं क्या? क्यों नहीं बता सकते हैं फोर के बारे में कुछ भी? क्योंकि फोर संख्या और संख्या का विमा में कोई रोल नहीं रहता है। तो इसीलिए अपन एग्जैक्ट सही सूत्र नहीं निकाल सकते हैं विमीय रूप से, ठीक है। हम ये बता सकते हैं कि गतिज ऊर्जा विमीय रूप से, गतिज ऊर्जा समानुपाती होगी एम वी स्क्वायर के, ठीक है। अब I am so so sorry. अब समानुपाती चिन्ह आप जब भी हटाते हो तो यहाँ पर एक नियतांक आता है। ये नियतांक क्या होगा इसके बारे में हमें कोई जानकारी विमीय रूप से नहीं मिलती। इसीलिए अगर हम कोई सूत्र ड्राइव करते हैं, कोई फॉर्मूला निकालते हैं किससे, विमीय रूप से, तो वो एकदम सही फॉर्मूला नहीं होता है, वो रफ फॉर्मूला होता है, ठीक है, एक संभावित सूत्र होता है। तो अपन वही सीख रहे हैं अब यहाँ पर कि विमीय विश्लेषण की सहायता से संभावित बोले तो रफ फॉर्मूला ज्ञात करना। तो देखिए बच्चा सीन क्या है, यदि किसी सरल लोलक का आवर्तकाल द्रव्यमान, लंबाई तथा गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है तो इसके आवर्तकाल का सूत्र क्या होगा। यदि किसी सरल लोलक का आवर्तकाल द्रव्यमान, लंबाई तथा गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है, ठीक है। अब देखो अगर आपको पता है सरल लोलक का आवर्तकाल कितना होता है, सरल लोलक जानते हो क्या होता है, कुछ नहीं होता है बेटा, टाइम पास होता है। एक रस्सी ली, रस्सी से हमने एक गेंद लटका दी, क्या लटका दी, गेंद, और उसको पकड़ के थोड़ा सा खींच के छोड़ दिया, तो वैसे टन टन टन, टन आवाज नहीं करता, ऐसे घूमता रहता है। उसको अपन क्या कहते हैं बेटा, सरल लोलक, ठीक है। आपने देखा होगा कुछ घड़ियां होती हैं, पेंडुलम बोलते हैं अंग्रेजी में इसको, है ना। उस घड़ी में क्या होता है ना, एक रॉड टाइप का होता है, उससे कुछ वस्तु नीचे बंधी होती है, वो इस तरीके से घूमते रहता है। इसको ही अपन क्या कहते हैं, सिंपल पेंडुलम या सरल लोलक। और इसका आवर्तकाल का सूत्र वास्तव में होता है टी बराबर two pi under the root L by G, under the root L by G. ये वास्तव में सूत्र होता है किससे का, सरल लोलक के आवर्तकाल का, ठीक है। लेकिन अपन को रफ फॉर्मूला ज्ञात करना है यहाँ पर, तो देखिए, सीखिए सीखिए विमीय सूत्र की सहायता से, विमीय सूत्र नहीं, विमीय विश्लेषण की सहायता से अपन सरल लोलक के आवर्तकाल का रफ फॉर्मूला कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो देखो आपको सवाल में ये कहा गया है कि सरल लोलक का जो आवर्तकाल है, आवर्तकाल है वो किस किस पर निर्भर कर रहा है, द्रव्यमान, लंबाई और गुरुत्वीय त्वरण पर। तो एक तो हम कहेंगे जो आवर्तकाल है किसका, सरल लोलक का, ये समानुपाती होगा किस किस के, द्रव्यमान आया इसमें, लंबाई आई है और गुरुत्वीय त्वरण आया है, गुरुत्वीय त्वरण आया। अब द्रव्यमान कितनी बार आया ये हमें कोई जानकारी नहीं दी गई है, लंबाई कितने बार आई है इसकी भी हमें कोई जानकारी नहीं है, जी कितने बार उपयोग हुआ इसकी हमें कोई जानकारी नहीं है। तो अपन मान लेते हैं कि माना द्रव्यमान का उपयोग हुआ है कितने बार, आ, अच्छा इसको स्मॉल एम ही लिख लेते हैं ना पहले, फिर अपन बाद में बीमाई लिख देंगे, एम एल जी लिख लेते हैं। तो हमने कहा माना द्रव्यमान का उपयोग हुआ है ए बार, लंबाई का उपयोग हुआ है बी बार और जी का उपयोग हुआ है सी बार। जी का उपयोग कितनी बार हुआ है, सी बार, ठीक है, इस प्रकार से। अब आप देखिए अगर हम इसको बराबर करके लिखें तो जो आवर्तकाल टी है वो बराबर होगा कुछ कुछ नियतांक, नियतांक क्या होगा इसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है, कुछ कुछ नियतांक और उसके साथ एम की घात ए और एल की घात एल की घात बी और जी की घात सी होगी। जी की घात क्या होगी? सी होगी। अब इसको हम हल करने अगले पन्ने पर चलते हैं। कहाँ चलते हैं? अगले पन्ने पर। तो मैं लिख लेता हूँ टी बराबर के, कुछ नियतांक है, ये कांस्टेंट है, एम की घात ए, एल की घात बी और जी की घात सी। ठीक है, अब अपन क्या करते हैं, अगर ये दो राशियां आपस में बराबर हैं तो इनकी विमाएं भी बराबर होनी ही चाहिए। अगर इनकी विमाएं आपस में बराबर नहीं है तब तो ये हंड्रेड परसेंट यही गलत हो गया। लेकिन आपको दिया गया है सवाल में कि आवर्तकाल द्रव्यमान, लंबाई और जी पर निर्भर कर रहा है, इसका मतलब क्या होगा, अपन ये मान के चलेंगे कि ये विमीय रूप से सही है। मान के क्या होना ही चाहिए विमीय रूप से सही, तो इसकी विमाएं और इसकी विमाएं बराबर होनी चाहिए, ऐसा सवाल में दिया गया है। तो ये टी क्या है बच्चा, आवर्तकाल है, आवर्तकाल बोले तो समय, तो इसकी विमाएं अपन क्या लिखेंगे, एम की घात जीरो, एल की घात जीरो, टी की घात वन। अरे बोलो भाई, समय है ना, समय, समय की विमा क्या होती है, कैपिटल टी, तो एम की घात जीरो, एल की घात जीरो, टी की घात वन। यहाँ पर देखो बराबर के, के तो विमाहीन राशि है तो विमाओं में इसका कोई उपयोग नहीं आएगा। यहाँ पर देखो एम क्या है, द्रव्यमान, तो द्रव्यमान की विमा कैपिटल एम, इसकी घात ए, एल क्या है बच्चा, लंबाई, लंबाई का विमा कैपिटल एल, एल का घात बी, और जी क्या है, गुरुत्वीय त्वरण। अब त्वरण कोई भी, कोई भी त्वरण हो, चाहे गुरुत्वीय त्वरण हो, चाहे पड़ोस का त्वरण हो, चाहे किसी का भी त्वरण हो, त्वरण त्वरण होता है और सभी त्वरणों की विमाएं समान होती हैं। तो त्वरण की विमाएं हम कितनी पढ़ चुके हैं, त्वरण की विमाएं होती हैं एल टी माइनस टू, मैंने याद रखने भी बोला था, इसकी घात सी, इसकी घात सी। अब अपन इसको क्या करते हैं, जमाते हैं। तो देखो इधर से आपको दिखाई दे रहा है एम का घात जीरो, एल का घात जीरो, टी का घात वन। यहाँ देखो एम का घात ए, एम का घात ए, एल का घात, एल का घात, इधर से बी और इधर से सी, तो एल का घात हुई गवा, का हुई गवा, एल का घात हुई गवा बी प्लस सी, और टी का घात कितना, अरे भाई क्या कर रहे ले हो, एल का घात बी प्लस सी हो गया ना भाई। देखो एल, एल यहाँ पर भी है तो एल का घात बी, और यहाँ से देखोगे तो एल का घात सी, तो एल का घात बी प्लस सी, और यहाँ से देखे देखोगे तो टी का घात कितना हो गया, माइनस का टू सी, माइनस का टू सी। समझ गए ना बच्चा। आधार समान होते हैं तो गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, तो यहाँ एल का घात बी है और यहाँ एल का घात सी है, तो एल का घात बी प्लस सी। अब देखो अगर ये दोनों आपस में बराबर हैं, बराबर हैं, ठीक है, तो अपन क्या कहेंगे, कम तुलना कर लेंगे दोनों की, क्या कर लेंगे, तुलना। तो देखो इधर m का घात कितना है जीरो, इधर m का घात कितना है a। तो देखो अगर हम घातों की तुलना करें, घातों की तुलना, तुलना करने पर, तो घातों की तुलना करने पर आपको क्या मिलेगा, a बराबर जीरो, एक समीकरण मिला, दूसरा समीकरण आपको क्या मिलेगा, b प्लस सी बराबर भी जीरो। देखो यहाँ L की घात b प्लस सी है, यहाँ L की घात जीरो है। और तीसरा समीकरण आपको क्या मिलेगा बरखुरदार, माइनस टू सी बराबर वन, माइनस टू सी बराबर वन। तो आप देखिए इसको अगर हम सिंप्लीफाई करें बच्चा ध्यान, अरे अरे कहाँ चले गए दुष्टों पापियों अधर्मियों, इधर ध्यान दो। तो c का मान कितना आया, minus one by two, c का मान minus one by two, a का मान हमें पता है ही, a का मान कितना हो गया जीरो। अब समीकरण दो से b plus c, b plus c बराबर कितना है, b प्लस सी बराबर है जीरो, तो c का मान कितना आ गया माइनस वन बाई टू। तो b प्लस सी की जगह लिखोगे माइनस वन बाई टू बराबर जीरो, यहाँ से b बराबर कितना आ गया वन बाई टू आ गया। तो देखो a का मान हमें पहले ही मिल गया है, मैं इनको खोपचे में बंद कर देता हूँ। A का मान मिल गया है, c का मान मिल गया है और यहाँ से हमें लगे हाथों b का भी मान मिल गया है। तो देखो जो अपना t था, t, t का विमीय सूत्र, t का जो अपना सूत्र था वो क्या हो जाएगा, t बराबर k m की घात a बोले तो जीरो, l की घात b बोले तो l की घात कितना था, देखो मैं फिर से पूरा लिख देता हूँ, m की घात a, l की घात b और g की घात c था। तो t बराबर k, t बराबर, इधर ध्यान दो, k m की घात कितना हुआ बच्चा जीरो, l की घात कितना हुआ वन बाय टू और g की घात कितना हुआ माइनस का वन बाय टू, माइनस का वन बाय टू। तो यहाँ से देखो बच्चा t बराबर आपको कितना मिला k, m की घात जीरो वन हो गया, ये रूट एल हो गया, या चलो थोड़ा सा और खेल लेते हैं अपन, L की घात कितना वन बाय टू और g की घात माइनस वन बाय टू है, तो उसको अपन ऐसे लिख सकते हैं g की घात ऐसे, तो t बराबर कितना हो गया k रूट एल और इधर वन बाय रूट जी, तो इधर t बराबर कितना हो गया k into under the root L upon g. तो देखो रफ सूत्र आया कि नहीं आया, बस हमें किसके बारे में जानकारी नहीं मिल रही है, k के बारे में हमें कोई जानकारी नहीं मिल रही। तो t बराबर k into root L by G आपको सूत्र मिल गया है, लेकिन वास्तव में सूत्र क्या होता है, वास्तव में हेलो हाय, वास्तव में सूत्र होता है t बराबर two pi under the root L by G. तो हमें जानकारी किसकी नहीं मिली है बच्चा, ये टू पाई की, क्या कांस्टेंट क्या है, बची हुई चीजें आपको मिल जाती हैं। तो अपन क्या करते हैं, विमीय विश्लेषण की सहायता से हम संभव, संभावित, संभावित सूत्र ज्ञात कर सकते हैं। ये उसका उदाहरण था, ठीक है बच्चों। अब देखो, come on come on come on everybody, उदाहरण अगला, किसी पाइप की आवृत्ति उसकी लंबाई हवा के घनत्व तथा हवा के दाब पर निर्भर करती हो तो आवृत्ति का संभावित सूत्र क्या हो सकता है। ये सवाल आपका होमवर्क होगा, ये सवाल क्या होगा आपका होमवर्क हम आपको देगा, हम आपको देगा, नहीं कान के नीचे नहीं देता, मैं साधु आदमी हूँ, साधु आदमी हूँ बेटा, आप कितने प्यारे बच्चे हो, ऐसे तो पाप लगेगा मुझे, तो मुझे पाप लगेगा तो फिर नहाना पड़ेगा, और नहाना बच्चा, मैं आपको हिंट देगा, क्या देगा? हिंट। हाँ आंसर बेटा सही लाना, आंसर सही नहीं लाओगे तो समझ लेना। नहीं मैं ऐसा नहीं करता हूँ बेटा, हाथ नहीं काटता आंसर सही नहीं आए तो, है ना, ना हाथ काटूंगा ना जबान काटूंगा। अच्छा इधर ध्यान दो, यदि किसी पाइप की आवृत्ति उसकी लंबाई हवा के घनत्व तथा दाब पर निर्भर करती, तो पाइप की आवृत्ति, आवृत्ति को हम प्रदर्शित करते हैं एफ से, तो एफ समानुपाती लंबाई के है और किसके घनत्व के है और किसके हवा के दाब के है। ठीक है, एफ किस किस पर निर्भर कर रहा है? लंबाई, घनत्व और दाब पर निर्भर कर रहा है। ठीक है, अच्छा ये मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा सवाल में किया कहा गया है बेटा। तो अब देखो हम मान लेते हैं कि एल का घात ए, रो का घात बी और इसका घात सी, इसका घात सी। अब अपन लिखेंगे एफ बराबर कुछ नियतांक और एल का घात ए, रो का घात बी और पी का घात सी। ठीक है, अब आप जानते हैं बच्चा सबका लंबाई का विमा तो आप जानते ही हैं। ठीक है, आवृत्ति क्या होता है? आवृत्ति होता है एक बटे आवर्तकाल। आवृत्ति को क्या लिख सकते हैं बेटा अपन? एक बटे समय। तो जो आवृत्ति एफ की विमाएं होंगी ये कितनी हो जाएंगी? ये वन अपॉन आवर्तकाल होता है तो हो गया टी का घात माइनस वन। ठीक है, और उसके साथ साथ आप रो की विमाएं आप जानते हैं, रो क्या होता है बेटा? घनत्व, द्रव्यमान बटे आयतन, और हवा का दाब, दाब कोई भी हो, दाब की विमाएं वही होती हैं, बल बटे क्षेत्रफल, बल बटे क्षेत्रफल। तो जैसे अपन ने पिछला सवाल किया था बिल्कुल उसी प्रकार से आपको ये सवाल करना है, ए बी सी के मान निकालने हैं। ठीक है, और मान रख देने हैं वापस से आपको। तो आंसर फिर से आप सेक्शन में बताना, कौन से कमेंट, कमेंट में बताना, कमेंट सेक्शन में। अपन क्या करते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए बच्चों, अब अपन चर्चा करते हैं इकाइयों की। इसको अंग्रेजों की भाषा में क्या कहते हैं अपन? यूनिट। तो अपन क्या कहते हैं, पढ़िए इसको। किसी भी भौतिक राशि का मापन अंतरराष्ट्रीय स्तर पर मान्य आधारभूत मानकों में किया जाता है, जिसे हम इकाई कहते हैं। ध्यान देना इस चीज को, आधारभूत मानक। आधारभूत मानक क्या होता है अपन समझते हैं। ठीक है, मान लीजिए आपको द्रव्यमान का मापन करना है, किसका मापन करना है? द्रव्यमान का। तो अपन ने उसका द्रव्यमान का मान लीजिए इतना अमाउंट ले लिया, इतनी मात्रा ले ली है। ठीक है, अब इस मात्रा को अपन ने कह दिया ये मात्रा एक किलोग्राम है। कितनी है बच्चा? एक किलोग्राम। ठीक है, तो इसको अपन क्या कह देते हैं, ये द्रव्यमान का आधारभूत मान हो गया। कौन सा भूत? आधारभूत मान।
आधारभूत मान। अब बचा हुआ जो द्रव्यमान है इससे ज्यादा या इससे कम, तो वो इसी से तुलना करके मापा जाएगा, इसी से तुलना करके मापा जाएगा। अब मान लीजिए हमारे पास कोई पदार्थ है जिसकी मात्रा इसका सात गुना है, आधारभूत मान का सात गुना है, ठीक है। हमारे पास इस तरीके से कोई पदार्थ था, ठीक है, और इसकी मात्रा कितनी है, आधारभूत मान के, आधारभूत मान के सात गुना है, सात गुना है। अब आधारभूत मान कितना है बच्चा, एक किलोग्राम है, कितना है, एक किलोग्राम, तो वो कितना हो गया, एक किलोग्राम इंटू सात, अरे भाई बराबर क्यों लगा दिया, एक किलोग्राम इंटू सात, तो इसको अपन क्या कह देंगे, सात किलोग्राम। ठीक है, कहने का मतलब सिंपल सी बात इतनी है कि हमने एक आधारभूत मान लिया हुआ है, अब बचे हुए मात्रा को अपन इस आधारभूत मान से ही तुलना करके लिखा करेंगे, ठीक है। तो ये बात हुई अपनी इकाई की, और ये द्रव्यमान के लिए नहीं, सभी के लिए अपन ने ऐसे ही किया हुआ है। जैसे लंबाई का मात्रक अलग है, लंबाई का इकाई अलग है, समय का अलग है, ठीक है। तो अपन ने एक आधारभूत मान लिया है, फिर बचे हुए मान की तुलना उसी आधारभूत मान से की है, ठीक है बच्चों। अब देखो बात करते हैं, तो जो इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में मूल राशियों की इकाइयां, जो अंतरराष्ट्रीय सिस्टम है उसमें जो मूल राशियां उनकी इकाइयां अपन ने डिसाइड कर ली हैं, बोले तो उनके आधारभूत मान को, आधारभूत मान को अपन ने डिसाइड कर लिया है, ठीक है। और फिर बचे हुए मानों को अपन उसी से तुलना करके ज्ञात कर लेते हैं। जैसे द्रव्यमान के लिए इंटरनेशनल, जिसे अपन कहते हैं एसआई सिस्टम, इसको क्या कहते हैं बच्चा, एसआई सिस्टम, इसको अंग्रेजों की भाषा में कहते हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑफ यूनिट्स। तो द्रव्यमान की इकाई ली गई है किलोग्राम, क्या ली गई है बच्चा, किलोग्राम, ठीक है। लंबाई की इकाई ली गई है बच्चा टर, कौन सा टर, मीटर। समय, समय को अपन लिखते हैं सेकंड में, समय की इकाई क्या ली गई है बच्चा, सेकंड। ताप की इकाई केल्विन, विद्युत धारा की इकाई एम्पियर, विद्युत धारा की इकाई क्या ली गई है, एम्पियर। इसकी इकाई क्या ली गई है बेटा, कैंडेला, कैंडेला। और पदार्थ की मात्रा को किसमें मापा गया, मोल में। इसकी इकाई क्या है, मोल है। तो अपन देखो जो बची हुई राशियां हैं, ये कौन सी राशियां हो गई अपनी, मूल राशियां हो गई। ये कौन सी राशियां हैं बच्चा, अपनी मूल राशियां हैं, ठीक है, लिखा हुआ है, ये अपनी मूल राशियां हैं। तो बची हुई राशियां किससे मिलके बनी होंगी, तो बची हुई राशियां बेटा इन्हीं से मिलके बनी होंगी, ठीक है। तो अपन ने मूल राशियों की इकाई डिसाइड कर ली है, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पर। तो बची हुई राशियों को अपन इन्हीं इकाई के पदों में लिख सकते हैं, ठीक है। तो इनकी इकाइयां आप याद रखना।
द्रव्यमान की किलोग्राम, लंबाई मीटर, समय सेकंड, ताप केल्विन, एम्पियर, कैंडेला मोल। ध्यान देना ये ताप के इकाई स्पेशली कि केल्विन होती है, डिग्री सेंटीग्रेड स्टैंडर्ड यूनिट नहीं है, मतलब एसआई यूनिट नहीं है बच्चा। अब देखो इसके अलावा भी और राशियां होती हैं, जैसे अपन कहते हैं पूरक राशियां हैं, तो पूरक राशियों की जो इकाई है वो अपन कहते हैं कोण की इकाई होती है रेडियन, अपन ने चर्चा की थी पहले लेक्चर में, कोण की इकाई होती है रेडियन और घन कोण की इकाई होती है बच्चा स्टेरेडियन, इसको साथ में ही लिखा जाता है स्टेरेडियन। कोण और घन कोण, अपन ने दो पूरक राशियां पढ़ी थी बच्चा, तो उनकी इकाइयां ये होती हैं। अब देखो ये इसमें कुछ खास नहीं है, बस इसको आपको याद रखना है कि कभी अगर कोण आता है या घन कोण आता है तो उसकी इकाई क्या होगी। अब देखो एक अन्य इकाई पद्धतियां, मापन की अन्य इकाई पद्धतियां, तो एसआई सिस्टम के अलावा अन्य जो इकाई पद्धतियां हैं जैसे एमकेएस सिस्टम है, एमकेएस सिस्टम, तो बेटा एमकेएस सिस्टम में जो एम है वो बताता है मीटर, मतलब लेंथ की इकाई, लेंथ बोले तो लंबाई, इधर अपन लिख लेते हैं लंबाई की इकाई, इधर लिख लेते हैं चलो लंबाई, और उसके बाद द्रव्यमान और उसके साथ समय, समय, ठीक है। तो एमकेएस सिस्टम में लंबाई की इकाई होती है मीटर, मीटर, इसीलिए यहां पर ये एम लिखा हुआ है, ठीक है। और द्रव्यमान की इकाई होती है किलोग्राम, द्रव्यमान की इकाई किलोग्राम और समय की इकाई सेकंड ही है बच्चा, सेकंड ही है, ठीक है। अब देखो सीजीएस सिस्टम, तो सीजीएस सिस्टम में क्या है, तो सीजीएस सिस्टम में सी, सी का मतलब हुआ सेंटीमीटर, तो लंबाई की इकाई यहां पर होती है सेंटीमीटर, सेंटीमीटर, जी द्रव्यमान की इकाई मतलब ग्राम, और इसकी इकाई क्या हुई बच्चा, समय की सेकंड हुई। और एफपीएस सिस्टम भी है, इसका उपयोग अब बहुत ही रेयरली आप सवालों में देखेंगे, बहुत कम देखेंगे मतलब। तो एफ का मतलब हो गया बच्चा फुट, और पी का मतलब हो गया द्रव्यमान को अपन मापते हैं पाउंड में, और एस का मतलब सेकंड ही है। तो तीनों ही पद्धतियों में समय तो सेकंड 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 ही है, लंबाई मीटर सेंटीमीटर और फुट होता है एम के एस, सी जी एस और एफ पी एस में क्रमशः, और द्रव्यमान किलोग्राम ग्राम पाउंड होता है अलग अलग सिस्टम्स में, अलग अलग इकाइयों की पद्धतियों में, ठीक है। तो बस इसको एक बार आप दिमाग में रखें, वैसे आपको पता होगा ये चीज़, नहीं पता है तो आप इसको भी दिमाग में रखें, ठीक है। अब देखो बच्चा एक टेबल है, इसमें ये बताया गया कि 10 की घात कितने को अपन क्या बोलते हैं, 10 की घात 1 को क्या बोलते हैं, 10 की घात 2 को क्या बोलते हैं, 10 की घात 3 को क्या बोलते हैं, ठीक है। तो कई बार सवालों में ऐसा लिखा हुआ होता है, तो जब हमें एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्जन करना होता है, ठीक है, तो अपन इस चीज का उपयोग करते हैं। तो बस ये आपको एक बार देख लेना है और फिर उसको याद भी रखना है। इसमें कुछ ऐसा एक्सप्लेन करने जैसा कुछ है नहीं, ये प्रॉपर रटंत विद्या है, है ना। तो आप इसको याद रखें, मैं ऑल्दो एक बार पढ़ देता हूं। दस की घात एक को बोलते हैं देख, देखा नहीं डेका, टू को बोलते हैं हेक्टर, तीन को बोलते हैं किलो। आप जानते भी होंगे ten to the power three को क्या बोलते हैं, किलो बहुत कॉमन है। Ten to the power six को बोलते हैं मेगा, क्या बोलते हैं बच्चा, mega. Ten T, ten to the power nine को बोलते हैं गीगा। आप कहते हैं ना इतना जीबी मेमोरी है, वो गीगा बाइट होता है, ten to the power nine byte. तो टेन टू दी पावर नाइन को गीगा बोलते हैं, ट्वेल्व को तेरह, तेरह नहीं टेरा, टेरा बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं टेरा, इसको क्या बोलते हैं पेटा, और इसको बोलते हैं एक्सा। ध्यान देना यहाँ पर इनके ये संकेत हैं, और इन संकेतों में आप ये चीज ध्यान देना बच्चा कि सारी चीजें कैसी हैं, कैपिटल है। यहाँ पर ये एक के के बाद ए कैपिटल है, ठीक है, क्योंकि जैसे ये पी यहाँ पेटा है, अभी आगे अपन पी को पी को भी पढ़ते हैं तो वो उसमें पी आएगा बच्चा स्मॉल, ठीक है। अभी देखते हैं अगले पेज पे तो समझ में आ जाएगा। अब देखो ये तो 10 की घात एक से ज्यादा थी, 10 की घात पॉजिटिव थी, वन टू थ्री, मतलब जो भी है one two three six nine twelve fifteen eighteen, बरोबर। अब अगर छोटी मान है, मान कैसे हैं बच्चा, छोटे हैं, तो 10 की घात माइनस वन, दस की घात माइनस टू, दस की घात माइनस थ्री, तो इनको बोलते क्या है वो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है और उनके संकेत भी लिखे हुए हैं। तो ten to the power minus one को क्या बोलते हैं, देसी नहीं, देसी नहीं बच्चा, डेसी, क्या बोलते हैं डेसी, इसको बोलते हैं सेंटी, इसको बोलते हैं milli. Ten to the power minus six को बोलते हैं माइक्रो, इसको क्या बोलते हैं नैनो, इसको क्या बोलते हैं pico. Ten to the power minus fifteen को फेमटो, और ten to the power minus eighteen को एटो, बरोबर। तो जैसे आपको कभी लिखना होता है सिक्स माइक्रोमीटर, सिक्स माइक्रोमीटर, तो इसका मतलब हुआ सिक्स और माइक्रो का मतलब, माइक्रो का मतलब हम यहां देखेंगे six into ten to the power minus six metre, six into ten to the power minus six metre. जैसे कभी लिखा हुआ है आपके पास सेवन नैनोमीटर, सेवन नैनोमीटर, तो इसका मतलब हुआ सेवन और नैनो का मतलब क्या हुआ ten to the power minus nine into metre, ठीक है। कभी लिखा हुआ है कुछ भी, जैसे ट्वेल्व माइक्रोमीटर है, ट्वेल्व माइक्रो तो हो गया, पी को ले लेते हैं, twelve small P into M, तो स्मॉल पी इंटू एम, तो ट्वेल्व पीकोमीटर, तो इसको आप लिखेंगे twelve into ten to the power minus fifteen, fifteen है ना, twelve, twelve, ten to the power minus twelve metre, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से कभी मान लिखे हो तो आप उनको बदल सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आपको ये टेबल पता होना जरूरी है कि किसको क्या बोलते हैं और किसका मान क्या होता है और किसका संकेत क्या होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें टेबल में लिखी हुई हैं, ठीक है बच्चों। अब देखो उदाहरण, तो एक सिंपल से उदाहरण बिल्कुल बेसिक है, हो सकता है कि ये तो आप वैसे ही कर लो फिंगर टिप्स पर, है ना, आप सभी को पता हो, आपको लगे कि ये क्या है, लेकिन कुछ भी नहीं है। एक बार अपन देख लेते हैं, जिनको आता है अच्छी बात है, जिनको नहीं आता तो कोई बुरी बात नहीं है। हम यहाँ पर आए हैं किसके लिए, सीखने के लिए भाई, सीखने के लिए। जैसे अपन को कहा गया है निम्न को मीटर में बदलो, तो उसी के एप्लीकेशन है। जैसे पाँच माइक्रोमीटर है तो अपन लिखेंगे five into ten to the power minus six metre, five into ten to the power minus six metre. Three kilometre है तो अपन लिखेंगे थ्री किलो का मतलब होता है ten to the power three metre. Two M M है तो इसको लिखेंगे two into ten to the power minus three metre, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है सेवन स्मॉल पी है, स्मॉल पी होता है पी को और कैपिटल पी होता है पेटा, पेटा, पेटा मतलब, पेटा मतलब यो टेन टू दी पावर पंद्रह, ध्यान देना कैपिटल पी। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, स्मॉल पी लिखा हुआ है, तो स्मॉल पी किसका होता है बच्चा, पीको का, दस की घात माइनस बारह, ठीक है। तो seventy three into ten to the power minus twelve metre और यो कैसे है बच्चा, seven point five, seven point five nano बोले तो ten to the power minus nine metre. तो बस अगर किसी को पता नहीं था तो एक बार देख लो, कुछ नहीं टाइम पास चीज़ थी ये तो। हम आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हुए ऐसे ही आ, एक और छोटा सा उदाहरण है, लेकिन उसका उपयोग बेटा कई बार आता है, बहुत बार इसका उपयोग आता है, तो पता होना चाहिए आपको। आपको कहा जाता है पांच न्यूटन को सीजीएस में बदलो, पांच न्यूटन को सीजीएस में बदलो। तो देखो पांच न्यूटन है, पांच न्यूटन ये इकाई होती है किसकी, बल की। न्यूटन किसकी बल की, वह किसकी इकाई होती है, बल की, बल, बल, ठीक है। अब इसको बदलना है अपन को किसमें, सीजीएस पद्धति में, ठीक है। तो देखो न्यूटन का मतलब होता है, अगर आपको पता है तो अच्छी चीज, अच्छी बात है, नहीं पता है तो बेटा आप अभी जब आगे पढ़ोगे ना फोर्स वाला चैप्टर है ना, Newton's laws of motion, Newton के गति के नियम, तो उसमें आपको ये पता चलेगा कि जो न्यूटन होता है वो होता है kilogram metre per second square, kilogram metre per second square, इसको अपन क्या कहते हैं, न्यूटन। अब अपन को बदलना है इसको सीजीएस में, तो सीजीएस में बदलेंगे तो मान कितना है, फाइव है, मान कितना है बच्चा, ये फाइव है, ठीक है। अब किलोग्राम सीजीएस में क्या होता है, ग्राम होता है, किलोग्राम क्या होता है, ग्राम। सीजीएस में द्रव्यमान क्या होता है, ग्राम में होता है। तो किलोग्राम बराबर कितना होता है, एक किलोग्राम बराबर होता है ten to the power three gram, ten to the power three gram, मतलब एक हजार ग्राम को अपन क्या कहते हैं बच्चा, किलोग्राम। एक किलोग्राम बराबर दस की घात तीन ग्राम, ठीक है, या एक हजार ग्राम। अब मीटर को बदलना होगा किसमें, सीजीएस में बदलना है तो मीटर को सेंटीमीटर में बदलना होगा, तो एक मीटर की जगह अपन क्या लिखेंगे, सौ सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर। और सीजीएस सेकंड का बच्चा सेकंड ही रहेगा, सेकंड का क्या रहेगा, सेकंड ही रहेगा। तो देखो जो पांच न्यूटन था, पांच न्यूटन वो कितना हो गया, पांच गुणा दस की घात पांच ग्राम Centimetre per second square, per second square, ठीक है। तो ये कौन सी यूनिट हो गई बच्चा? ये सीजीएस यूनिट में बदल गया, सी जी एस, ठीक है। और देखिए बच्चा, ये जो पाँच न्यूटन है सीजीएस में इसको अपन बोल देते हैं डाइन, क्या बोल देते हैं? डाइन। तो into ten to the power five dyne CGS इकाई होती है किसकी? बल की, ठीक है। तो आप यहाँ से आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं that one newton is equal to, एक न्यूटन बराबर होता है दस की घात पाँच डाइन के। देख लो, पाँच न्यूटन बराबर पाँच गुणा दस की घात पाँच डाइन, तो देखो एक न्यूटन बराबर हुआ दस की घात पाँच डाइन के, ठीक है। तो इसको आप याद रख सकते हैं, और याद नहीं रखना चाहते हैं तो कन्वर्ट करना तो आता ही है आपको, लेकिन याद रखें तो बेटर है, काम आता है अपने सवालों में, ठीक है बच्चों। उदाहरण, तो ये जे नहीं रो है, रो बराबर आपको दिया गया है दो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब को एम के एस में बदलना है। तो पहले तो अपन ने एम के एस से सी जी एस में बदला, अब आपको सी जी एस, देखो ग्राम सेंटीमीटर क्यूब किसमें दिया है, ग्राम सेंटीमीटर क्यूब सी जी एस है ना, तो सी जी एस को बदलना है एम के एस में। तो देखो रो इज इक्वल टू कितना हो गया टू, अब अपन बदलेंगे, इधर क्या लिखा हुआ है ग्राम और यहाँ क्या लिखा हुआ है सेंटीमीटर क्यूब। तो देखो दो ग्राम को अपन बदलेंगे एम के एस में बदलना है, तो ग्राम को किसमें बदलेंगे किलोग्राम को, तो अपन क्या लिखेंगे ten to the power minus three kilogram, ten to the power minus three kilogram upon centimetre को किसमें बदलना होगा एम के एस में, तो लंबाई का इकाई क्या होता है मीटर होता है, तो एक सेंटीमीटर की जगह अपन क्या लिखेंगे ten to the power minus two, ten to the power minus two metre, और इसकी घात कितना है तीन है बच्चा। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे अपन तो कितना आ गया दो गुणा दस की घात माइनस तीन बटे दस की घात माइनस का है, दस की घात कितना हुई गया माइनस का है, तो ये मान आ गया किलोग्राम और इधर मीटर की घात तीन, किलोग्राम पर मीटर क्यूब है। आप इसको भागाकार वगैरह कर सकते हैं ऑल्दो। तो ये अपना कौन सा यूनिट आ गया, ये आ गया एम के एस। तो इस तरीके से आपको बदलना आना चाहिए बच्चों। चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हुए इसका तो बेटा बहुत काम आता है सवालों में। आपका जो नेक्स्ट चैप्टर अपन अपन कहें, जो प्रॉपर फिजिक्स का पहला चैप्टर स्टार्ट होगा नेक्स्ट टर्न पर, उसी में इसका उपयोग आ जाएगा कि आपको दी गई है स्पीड या वेलोसिटी 90 किलोमीटर पर आवर, 90 किलोमीटर पर आवर, इसको बदलिए मीटर पर सेकंड में, ठीक है। तो आपको 90 किलोमीटर किलोमीटर पर आवर को, देखो अपनी स्पीड मापने की जो कॉमन इकाई है, जैसे स्पीडोमीटर भी है, वो भी स्पीड किसमें बताता है? किलोमीटर पर आवर में। लेकिन किलोमीटर पर आवर ऐसा यूनिट नहीं है, एम के एस यूनिट या हम कहें ऐसा यूनिट नहीं है। तो इसको अपन को जब भी किलोमीटर पर आवर में दिया होता है तो सामान्यतः आपको बदलना पड़ता है, चॉइस नहीं, आपको बदलना पड़ता है किसमें? मीटर पर सेकंड में। तो देखो कैसे बदलेंगे, कैसे बदलेंगे। तो इधर नब्बे का नब्बे, किलोमीटर को बदलो मीटर में, तो किलोमीटर को जो अपन मीटर में बदलेंगे तो क्या लिखेंगे? एक हज़ार मीटर। एक किलोमीटर में कितने मीटर हो गए हैं? एक हज़ार मीटर। और अब आवर को किसमें बदलेंगे? वन आवर को किसमें बदलेंगे? घंटे में। तो वन आवर में कितने आ, घंटे में नहीं, आर घंटा तो एक ही होता है, मतलब आर को बदलेंगे अपन सेकंड में, मतलब घंटे को बदलेंगे सेकंड में। तो वन आवर, तो वन आवर में कितने? छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। कितने होते हैं बच्चा? छत्तीस सौ सेकंड। अब अपन इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ एक जीरो बचा, मतलब दस बचा, यहाँ दो जीरो कट गए, यहाँ घात कितना बचा? एक। तो ये अंततः कितना आ गया? नब्बे इंटू दस बटे छत्तीस, दस बटे छत्तीस मीटर पर सेकेंड। ठीक है, मीटर पर सेकेंड आ गया बच्चा। अब इसको भी काटा कूटा मचा दो, तो इधर काटेंगे तो कितना आ गया? पाँच, उधर आया अठारह। तो आप देखिए जो वेलोसिटी आया वो कितना हो गया? नब्बे इंटू पाँच बटे अठारह, पाँच बटे अठारह मीटर पर सेकेंड। ठीक है, आप याद रखें ये वाला कन्वर्जन फैक्टर कि देखो किलोमीटर पर आवर था, उसकी जगह क्या आ गया? पाँच बटे अठारह, पाँच बटे अठारह। तो आप इसको बच्चा याद रखेंगे डायरेक्ट, बहुत काम आएगी ये चीज़, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि इसको याद रखेंगे। क्या याद रखेंगे कि वन किलोमीटर पर आवर है, कि किलोमीटर पर आवर को अगर आपने मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पाँच बटे अठारह से गुणा करना पड़ेगा, पाँच बटे अठारह मीटर पर सेकंड। ठीक है बच्चा, ऐसा। तो ये कन्वर्जन फैक्टर आप अपने दिमाग में रखना बेटा, ये काम आता है। तो चलिए अपन थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अगला उदाहरण, ये तो कुछ भी नहीं है। सेवन पीकोमीटर को माइक्रोमीटर में बदलो, सेवन पीकोमीटर को माइक्रोमीटर में बदलो। सिंपल सी कहानी है बच्चा, एकदम बोर्ड लेवल की कहानी है ऐसे। तो सेवन पीकोमीटर, तो पीको कितना होता है भाई? पीको होता है ten to the nano, nano के बाद क्या आता है? पीको ही आता है, ten to the power minus twelve metre. देखो अपन को क्या करना है, सेवन पीकोमीटर को बदलना है किसमें? माइक्रोमीटर में। इसको बदलना है माइक्रोमीटर में। तो सेवन पीको का मतलब कितना हो गया? Ten to the power minus twelve metre, ten to the power minus twelve metre. अब देखो बच्चा अपन इसको कैसे लिख सकते हैं, ध्यान देना। इसको मैं यहाँ पर ऐसे लिख सकता हूँ, seven into ten to the power minus six into ten to the power minus six metre, ten to the power minus six metre. अब ten to the power minus six को अपन क्या कहते हैं? माइक्रो। यही क्या कहलाता है बेटा? माइक्रो, म्यू।
तो यहाँ से वैल्यू कितनी आ गई, seven into ten to the power minus six micrometre, micrometre, ठीक है। अगर अभी आपको याद नहीं है तो आप इस टेबल पे जाइए, आपको सब कुछ मिल जाएगा। देखो पी को कितना हो गया ten to the power minus बारह, माइक्रो कितना हो गया ten to the power minus six, और इसको म्यू से प्रदर्शित करते हैं बच्चों, ठीक है। तो इसलिए टेबल महत्वपूर्ण है। चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। क्या करते हैं बच्चा, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ती हुई अपनी कहानी है इकाई बदलने पर राशि के संख्यात्मक मान में परिवर्तन। कि अगर हम इकाई बदलते हैं तो राशि के संख्यात्मक मान में कितना परिवर्तन हो जाता है उसको ज्ञात करने का तरीका। ऑल्दो अपन ने अभी अभी ज्ञात किया ही था, जैसे अपन को मिला था वन न्यूटन है, अपन ने इसको वन न्यूटन किसमें होता है, एम के एस में होता है या हम कहें एस आई में होता है, इसको बदला था सी जी एस में, तो कितना आ गया था दस की घात पांच डाइन, दस की घात पांच डाइन आ गया था, ठीक है। और ये दस की घात पांच डाइन किसमें होता है, सी जी एस में, सी जी एस में। तो देखो इकाई बदलने पे संख्यात्मक मान बदला कि नहीं बदला। पहले जब इकाई न्यूटन था, इकाई क्या था बच्चा, न्यूटन, तब इसका संख्यात्मक मान एक था। जब हमने इकाई को न्यूटन से कर दिया डाइन, एम के एस से कर दिया सी जी एस, तो संख्यात्मक मान हो गया दस की घात पांच, दस की घात पांच, ठीक है। तो इकाई बदलने पर संख्यात्मक मान बदल जाता है। अब वो बदल के कितना हो जाएगा अपन कैसे ज्ञात करेंगे, वो अपन सीखने जा रहे हैं बच्चा। आप हमारा साथ देना, हम आपका साथ देगा। आओ कम ऑन कम ऑन। तो हम कहते हैं कि संख्यात्मक मान इंटू इकाई, इसका जो गुणनफल होता है हमेशा नियत रहता है। संख्यात्मक मान इंटू इकाई हमेशा कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो संख्यात्मक मान को अपन एन लिख देते हैं और इकाई को यू लिख देते हैं। तो न्यूमेरिकल वैल्यू एन और इकाई बोले तो यूनिट, ये हमेशा कैसा होवे है, ये हमेशा कांस्टेंट होवे है। अगर ये कांस्टेंट है तो किन्हीं भी दो इकाइयों के लिए अपन ऐसे लिख सकते हैं कि एन वन यू वन बराबर होगा एन टू यू टू के। अब इसके एप्लीकेशन से अपन समझते हैं कि कैसे अपन मान ज्ञात किया करेंगे, ठीक है। ये तो आप याद रखें कि संख्यात्मक मान और इकाई, इनका गुणनफल हमेशा नियत होता है। अब अपन इसका उपयोग देखते हैं, यूज देखते हैं, इसके एप्लीकेशंस देखते हैं कि इसको अपन कहां पर और कैसे अप्लाई करेंगे। शुरू करें बरखुरदार्स, आओ come on come on everybody. उदाहरण, यदि लंबाई की इकाई को दोगुना कर दिया जाए तो क्षेत्रफल का संख्यात्मक मान कितने गुना बदल जाएगा। लंबाई की इकाई को कितना कर रहे हैं, दो गुना, तो हमें क्षेत्रफल का संख्यात्मक मान बताने का कितना गुना बदल गया। तो देखो अपन क्या लिखेंगे, अपन लिखेंगे एन वन यू वन बराबर एन टू यू टू।
अब देखो यहाँ पर संख्यात्मक मान अपन ने कहा कितना, पहले एन वन और लंबाई की इकाई कितनी है, यू वन है। अब बाद में संख्यात्मक मान कितना हो गया, यू टू. अब देखो इकाई में अपन ने क्या किया, जो लंबाई की इकाई है वो अपन ने दो गुना कर दी है, हाउ मच गुना, दो गुना। तो अभी जो इकाई हो गई है, पहले इकाई कितनी है, यू वन है, पहले इकाई कितनी, यू वन, तो अब इकाई कितनी हो गई, टू यू वन. अब इकाई कितनी हो गई, टू यू वन. तो काटा कूटा मचा दें, आओ मचाने में आप एक्सपर्ट हो तो अपन ने मचा दिया। तो यू वन यू वन गयो, तो एन टू का वैल्यू कितना आ गया, एन टू का वैल्यू आ गया N one upon two, N one upon two. तो देखो लंबाई का जो संख्यात्मक मान है वो कितना हुई बा, आधा। लंबाई का संख्यात्मक मान कितना हुई बा, आधा। अब अपन बात कर लेते हैं क्षेत्रफल की। तो क्षेत्रफल पहले कितना होगा, तो हम कहेंगे एन वन का स्क्वायर होगा। हमका बाद में क्षेत्रफल कितना हो गया, ए टू, तो हम कहेंगे बाद में एन टू का स्क्वायर हो जाएगा क्षेत्रफल। तो बाद में क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, वो क्षेत्रफल हो गया N two, N two, N two नहीं, एन टू की जगह अपन क्या लिख देंगे, एन टू की जगह लिख देंगे एन वन अपॉन टू। तो ये एन वन अपॉन टू, समझे ओ भाव, समझ ला का, ऐसा ऐसा, और इसका स्क्वायर करो तो ए टू का मान कितना हो गया, N one square upon four. तो अभी जो नया क्षेत्रफल हैगा, नया क्षेत्रफल है ये पुराना वाला क्षेत्रफल अपॉन चार, पुराना वाला क्षेत्रफल अपॉन चार। देखो पुराना वाला क्षेत्रफल ए वन, शुरुआत में क्षेत्रफल कितना है, लंबाई का वर्ग एन वन स्क्वायर। तो अभी कितना आ गया बच्चा, N one square upon four, बोले तो ए वन अपॉन फोर। तो अगर हम लंबाई की इकाई को दोगुना कर देते हैं तो क्षेत्रफल चार गुना कम हो जाएगा। ज्ञात करने का तरीका यही है, एन वन यू वन बराबर एन टू यू टू. ध्यान देना, पहले का मान हमने लिया है एन वन और इकाई क्या ली है पहले की एन टू, और नहीं पहले का अपन ने संख्यात्मक मान एन वन लिया है और इकाई ली है यू वन, बाद का संख्यात्मक मान एन टू, ये हमको ज्ञात करने का है। इकाई के बारे में आपको सवाल में बोला गया है कि इकाई को हमने किया है दो गुना, कितना गुना बच्चा, दो गुना। तो इस प्रकार से आपने नया संख्यात्मक मान ज्ञात कर लिया है बच्चों। हम आगे बढ़ें, आइए अगला बाल, कौन सा बाल, सवाल, सवाल, कम ऑन कम ऑन। उदाहरण, यदि किसी वस्तु पर पांच न्यूटन का बल लग रहा है, अब यदि लंबाई तथा समय की इकाइयों को दोगुना कर दिया जाए तथा द्रव्यमान की इकाई को आधा कर दिया जाए तो बल की नई इकाई में संख्यात्मक मान होगा। बल की नई इकाई में संख्यात्मक मान क्या होगा? आइए, इस टाइप के क्वेश्चंस बेटा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो हम कहेंगे एन वन यू वन बराबर N two U two, N one U one बराबर एन टू यू टू. अब देखो एन वन अब न्यूटन में अपन क्या लिखते हैं, kilogram metre per second square. मैं पहले ही बता चुका हूं, अगर ये चीज आपको पता नहीं है कि न्यूटन का मान क्या होता है इकाई में, तो आप जब न्यूटन के गति के नियम वाला अध्याय पढ़ रहे होंगे तो आपको ये पढ़ने को मिलेगा बच्चा। अब देखो क्या करना है, इधर संख्यात्मक मान बाद का एन टू। अब देखो बाद की इकाई, बाद की इकाई अब अपन आराम से लिखेंगे एक मिनान से। देखो द्रव्यमान किलोग्राम किसकी इकाई है, द्रव्यमान की, तो द्रव्यमान की इकाई को कितना कर दिया है, आधा, तो द्रव्यमान की इकाई कितना हो गया, किलोग्राम अपॉन टू, द्रव्यमान का चक्कर खत्म। अब अपन बात करते हैं लंबाई, लंबाई यहाँ क्या है, मीटर, और यहाँ लंबाई की इकाई को कितना कर दिया है, दो गुना, लंबाई की इकाई को किया है दो गुना, तो अपन कहेंगे ये कर दिया टू टाइम्स मीटर के, पहले कितनी थी मीटर, अब कितना हो गया दो गुना, बोले तो two metre, two times of metre. और समय के साथ क्या किया है, तो समय की इकाई को भी दो गुना किया है, तो यहाँ सेकंड स्क्वायर था तो यहाँ टू इंटू सेकंड का स्क्वायर, टू इंटू सेकंड का स्क्वायर। अब अपन जमाते हैं, क्या करते हैं बच्चा, जमाते हैं। तो देखो इस टू से ये टू चटक गया, इस टू से ये टू गया, टू से टू उड़ गया। अब देखो यहाँ पर एन वन का मान कितना दिया गया है, पांच न्यूटन, पहले संख्यात्मक मान कितना है पांच, तो kilogram metre per second square, per second square. अब कितना है एन टू इंटू उधर ऊपर बचा है किलोग्राम इंटू मीटर और नीचे क्या हो गया फोर, एस मतलब क्या है सेकंड, फोर सेकंड का स्क्वायर। अब फिर से मचा लो आओ, तो देखो kilogram metre, kilogram metre, second square, second square गयो, तो एन टू का मान कितना आ गया, एन टू बराबर आ गया चार उधर जाएगा तो पांच इंटू चार, तो अभी नया संख्यात्मक मान कितना आ गया, दो की बिंदी बीस। मुझे आशा है कि आप समझे होंगे कि कैसे सॉल्व करते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस को, और इस टाइप के क्वेश्चंस बेटा पूछे जाते हैं। Hey hi how are you, खाना खा के जाना, ध्यान दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो मित्रों? आइए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए देखो ये सवाल आपका, ठीक है, ये पूछा गया था कभी कभी। आइए सल्टा देते हैं, आइए सल्टा देते हैं। यदि P बराबर इतना इतना दिया हो तो अल्फा का विमीय सूत्र होगा, अल्फा का विमीय सूत्र आपको ज्ञात करना है। तो देखो शुरुआत करते हैं, पहले तो E के पा E की घात में कुछ कुछ लिखा है, ठीक है, इसको क्या होना चाहिए, विमाहीन, विमाहीन, समझे कि नहीं समझे? तो इसका मतलब हुआ ये अल्फा है, ये ए है, तो बच्चा ये भी अल्फा ही होगा, ये क्या होगा अल्फा, ठीक है। तो alpha into V upon R T, ये राशि कैसी होनी चाहिए? विमाहीन, विमाहीन, ठीक है। और विमाहीन का मतलब वन, तो alpha V upon R T, इसकी विमा अपन वन के बराबर कर देंगे तो अल्फा की विमा कितना आया? R T upon V, R T upon V. कोई कंफ्यूजन बच्चा होना नहीं चाहिए, होना नहीं चाहिए। अल्फा की विमाएं अपन को मिल गई हैं बच्चा। अब देखो कि ये वाली जो राशि है ई की घात, यहाँ से जो मान निकल के आएगा वो मान भी कैसा होगा? विमाहीन होगा। विमाहीन मतलब वन हो जाएगा। इसका मतलब हुआ जो P की विमाएं हैं वो किसके बराबर होंगी? R T upon V minus B के, V minus B के, ठीक है, R T upon V minus B के। अब आप देखो समझना, इसको हम कह देते हैं समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर एक। तो देखो इस समीकरण में इधर ऊपर तो आर टी है और नीचे V minus B, V minus B अभी भी आयतन ही होगा, आयतन। तो देखो मैं इसको ऐसे लिख लूं, P बराबर आर टी अपॉन आयतन, विमीय रूप से मान हो सकता है अलग हो, लेकिन V और B दोनों की इकाई, देखो V में से B घट रहा है तो हम दो राशियों को तभी जोड़ या घटा सकते हैं जब उनकी विमाएं समान हो। तो इनकी विमाएं कैसी होनी चाहिए बच्चा? समान, मतलब और ये भी आयतन है, ये भी आयतन है, तो घट के भी क्या आएगा? आयतन। और आप यहां से देखो जो अपन ने अल्फा निकाला था अभी, समीकरण इधर नाम दे देंगे अपन, तो अल्फा बराबर क्या है? आर टी अपॉन आयतन। आर टी अपॉन वी क्या है बच्चा? आर टी अपॉन वी क्या है? आयतन। तो अब हम इसको कह देते हैं समीकरण नंबर बे, बे बोले तो दो। अब ये समीकरण दो और ये हमारा होगा बा समीकरण नंबर एक। तो देखो यहां से P बराबर आर टी बते आयतन, अरे देखो देखो देखो, और यहां से अल्फा बराबर आर टी बते आयतन, इसका मतलब हुआ समीकरण एक बा दो अला एक बा दो से आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे अल्फा बराबर P, मतलब अल्फा की विमाएं वही होंगी जो कि P की विमाएं हैं। उत्तर चेक कर लो, अल्फा की विमाएं वही होंगी जो कि P की विमाएं हैं। बात क्लियर है? तो अल्फा का विमीय सूत्र P के बराबर आ जाएगा। मुझे आशा ये चीज़ आपको क्लियर होगी, नहीं हो तो कमेंट सेक्शन बताना, हम आपको फिर से बता देंगे कभी। आगे बढ़ूं बच्चा, लेकिन एक बार आप अच्छे से देखोगे तो आपको समझ में आएगा। आप समझदार हैं, बस दिमाग उपयोग कर, करना सीख जाओ। अगर अभी नहीं आ रहा है, कोई कंफ्यूजन है, तो आप कोशिश करो कि अपना दिमाग का उपयोग और करें अच्छे से। वैसे दिमाग तो आपके पास भरपूर भरपूर है, दिमाग तो आपके पास कूट कूट के भरा हुआ है बोरियों में, बस उसका उपयोग करना है।
और उपयोग किया है तभी तो यहाँ तक पहुँचे हो बेटा, अगर उपयोग नहीं करते तो साइंस कैसे लेते फिर आप। यस, चलिए, वेग भी को समीकरण इसके द्वारा व्यक्त किया जाता है जहाँ टी सम नहीं, टी समय है, टी समय है तब ए बी तथा सी की विमा होंगी, ए बी सी की विमा ज्ञात करना है। तो देखो इस समीकरण को मैं ऐसे लिख लूं, v minus A T square minus B T plus C, plus C नहीं माइनस सी, माइनस सी बराबर जीरो, ऐसे लिख सकता हूं ना मैं इस समीकरण को, यस लिख सकता हूं, ये हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ऐसे अपन ने लिख लिया है। अब देखो यहाँ ये राशियां जोड़ या घट रही हैं एक दूसरे में, ये राशियां एक दूसरे में जोड़ या घट रही हैं, घटी रही हैं सभी, तो इनकी आपस में विमाएं कैसी होनी चाहिए, बराबर बराबर होनी चाहिए। सिंपल सा फंडा है, दो राशियों को हम तभी जोड़ या घटा सकते हैं जब उनकी विमाएं समान हों। और देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, पूछा गया एग्जाम में, दो क्वेश्चन पूछ लिए सेम ईयर में, एक यो वाला और एक यो वाला। ठीक है, आइए तो हम कहेंगे जो भी की विमाएं हैं वही ए टी स्क्वायर की विमाएं होंगी। ठीक है, और यहाँ से अपन ऐसे भी लिख सकते हैं जो भी की विमाएं हैं वही बी टी की विमाएं हैं और जो वी की विमाएं हैं वही सी की विमाएं हैं, क्योंकि अभी आपस में जुड़ घट रहे हैं, ऐसा लिख सकते हैं। अब देखो हमें ए की विमाएं निकालनी है तो ए की विमाएं कितनी हुई, V upon T square, V upon T square. अब बताओ वी की विमा क्या होती, एल टी माइनस वन होती, और टी की विमा क्या हुआ, T to the power two हुआ, ये ऊपर जाएगा तो कितना विमा हो गया इसका, L T to the power minus three, L T to the power minus three. ठीक है, हाँ आंसर पहले ही मिल गया, लो खत्म, और किसी में है ही नहीं ऐसा, और किसी में है ही नहीं। आंसर तक पहुंचना था तो आंसर तो यहीं आपको मिल गया बच्चा। लेकिन चलो अपन सीख रहे हैं तो अभी इसके लिए भी निकाल लेते हैं। तो बी की विमाएं क्या होंगी, v अपॉन टी होगा, तो बी की विमाएं कितनी हुई, L T minus one, V की विमा हो गई अपॉन टी, तो बी की विमाएं कितनी हो गई, L T minus two, L T minus two. तो पहला भी मैच हो गया, दूसरा भी मैच हो गया। ये आप खुद मतलब खुद क्या लो हो तो क्या भी के भी की विमाएं क्या होती हैं, वी की विमाएं होती हैं एल, अरे भाई एल टी माइनस वन। और ध्यान देना इसको अपन स्क्वायर ब्रैकेट में लिखते हैं, बड़े वाले कोष्टक में में। तो आपका आंसर हो गया बच्चों। कहानी को आगे बढ़ाएं बच्चा, आइए आओ आओ। अच्छा अब देखो जैसे ये सवाल है आपका, अच्छा ये भी वही पूछा गया है किस समय की आ, तीनों नियतांकों की विमाएं समान हैं, तीनों नियतांकों की विमाएं समान हैं। ठीक है, हमें जो क्वेश्चन पेपर मिला हम उसमें से डालना है, तो आप देख सकते हो कि एक ही साल में ये सवाल पूछे गए हैं बच्चा, तो कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और कितने आसान सवाल होते हैं, इसका सवाल पूछा ही जाता है। अब जैसे मान लीजिए आपका सर प्रतिबल क्या होता है हम नहीं जानते हैं, प्रत्यास्थता गुणांक क्या होता है हम नहीं जानते हैं, तो हमने कहा इस समय के साथ आप जान जाओगे। ये आप इलेवेंथ क्लास की फिजिक्स में ही दबाव तो आप जानते हैं, दबाव बोले तो दाब, प्रतिबल भी सीख जाओगे क्या होता है, ठीक है। प्रत्यास्थता गुणांक क्या होता है, इलेवंथ की अभी फिजिक्स पढ़ोगे तो ये सारी चीजें आप पढ़ोगे तो सबके फॉर्मूले आपको पता होंगे। ऑल्दो कार्य, ऊर्जा, बल आप जानते हैं, वेग, संवेग, आवेग, आवेग शायद नहीं जानते होगे, सीख जाएंगे, स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, संवेग, ठीक है, ये अपन, ये आप सभी जानते होंगे। तो देखो अपन पहला विकल्प देखते हैं कार्य। तो कार्य की विमाएं हमने कहा था याद रखना काम आती हैं, कार्य की विमाएं होती हैं M L two T minus two, M L two T minus two. और बल की विमाएं अगर अपन लिखें, बल की विमाएं, ये तो अपन ने किसकी लिख दी, कार्य की, कार्य की। और आप जानते हैं कार्य की और ऊर्जा की विमाएं बराबर होती हैं, तो ये दोनों तो बराबर हो गई। अगर हम बल की विमाएं लिखें तो बल की विमाएं बेटा अलग होती हैं, बल की विमा क्या होती है, M L T minus two. तो आपसे सवाल में पूछा गया किसकी विमाएं समान है, तो बताइए पहले विकल्प में सभी की विमाएं समान है क्या, तो हम कहेंगे नहीं, कार्य की और ऊर्जा की विमाएं तो समान है बट बल की विमाएं अलग हो गई, तो ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। ऐसे ही वेग और संवेग की विमाएं बराबर नहीं होंगी, वेग और संवेग दोनों की विमाएं आप जानते हैं, वेग और संवेग जानते हैं। हाँ, आवेग के बारे में मैं आपको बता देता हूं, आप आगे पढ़ेंगे। आवेग बराबर होता है, आवेग बराबर होता है बल गुणा समय अंतराल, बल गुणा समय अंतराल। तो बल की विमाएं आप जानते हैं M L T minus two into क्या कर दोगे बच्चा, टी कर दोगे, इंटू टी। तो आवेग की विमाएं किसके बराबर आ गई हैं, M L T minus one के। ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, संवेग ये आप जानते हैं। देखो ऊर्जा कोई भी हो, स्थितिज ऊर्जा हो, गतिज ऊर्जा हो, ऊष्मीय ऊर्जा हो, इसकी ऊर्जा उसकी ऊर्जा, किसी की भी ऊर्जा हो, ऊर्जा ऊर्जा ही होती है और सभी ऊर्जाओं की विमाएं समान होंगी बरखुरदार। तो ऊर्जा ऊर्जा की विमाएं तो बराबर बराबर होंगी, लेकिन संवेग की विमाएं अलग होंगी। आप जानते हैं और नहीं जानते हो तो लिखना बेटा, तरीका जानते हो कि संवेग की विमा क्या होगी, और ऊर्जा की तो बेटा ये लिखी हुई है, संवेग की भी बेटा आप लिख लेते हैं। अब देखो आखिरी वाली चीज बची है, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, तो यही आपका आंसर हो जाएगा ऑल दो। अब देखो दा, दाब होता है बल बटे क्षेत्रफल, प्रतिबल भी होता है बेटा बल बटे क्षेत्रफल। ये आगे पढ़ेंगे आप तो ये सारी चीजें आपको पता होंगी, तो ये क्वेश्चन आपका बड़ी आसानी से हो जाएगा। और प्रत्यास्थता गुणांक का मान, प्रत्यास्थता गुणांक होता है तो जैसे अपन कह लेते हैं यंग गुणांक, तो ये हो जा होता है आ, प्रतिबल बटे प्रतिबल बटे विकृति, आगे पढ़ेंगे प्रतिबल बटे विकृति। तो अब देखो इसमें से जो विकृति होती है, विकृति, इसका मान होता है डेल्टा एल बटे एल, ठीक है। अब डेल्टा एल बटे एल में हम कहेंगे डेल्टा एल लंबाई में परिवर्तन, इसकी भी बीमा एल होगी और इसकी भी बीमा एल होगी, तो ये कट जाएंगे, तो विकृति एक बीमाहीन राशि आ जाएगी। कैसी राशि आ जाएगी, बीमाहीन। तो जो प्रत्यास्थता गुणांक है बाई, तो बाई की विमा किसके बराबर आ जाएंगी, प्रतिबल के, प्रतिबल के। बेटा ज़्यादा परेशान नहीं होना कि ये क्या कर दिया, ये आप आगे पढ़ोगे, आप आगे इन चीज़ों को पढ़ोगे तो आपको सब पता चल जाएंगी, ठीक है। तो यही आपका आंसर हो जाएगा बच्चा। हम आगे बढ़ें, चलिए। हम्म, अब देखो 2010 में ये भी पूछा था, एक नैनोमीटर, एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है? तो एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है, तो अपन जानते हैं one nanometre is equal to ten to the power minus nine metre. अब अपन ऑप्शन देखें तो ऑप्शन मीटर में है ही नहीं, तो चलिए अपन सेंटीमीटर में लिखने की कोशिश करते हैं। किसमें, सेंटीमीटर में। तो इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं ten to the power minus seven into ten to the power minus two metre, ten to the power minus two metre. अब आप देखना कि one nanometre, one nanometre equal to कितना हो गया, ten to the power minus seven into ten to the power minus two को क्या लिखते हैं, सेंटी लिखते हैं। तो ये क्या हो गया, सेंटीमीटर। तो वन नैनोमीटर का वैल्यू, वन नैनोमीटर का वैल्यू कितना आया, ten to the power minus seven centimetre. ठीक है बच्चों, ऐसा। तो विकल्प कौन सा आंसर हो गया आपका, सी वाला, गा विकल्प आपका आंसर हो जाएगा बच्चों। चलिए अपन थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। हम्म, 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 हम्म। अच्छा, एक ये वाली राशि है कि तापीय चालकता का विमीय सूत्र क्या है, जहां के तापमान को इंगित करता है। तापीय चालकता, तो देखो बच्चा फिर से कहूंगा ये विमाओं का क्वेश्चन है, लेकिन तापीय चालकता क्या होती है इसका सूत्र अभी आप नहीं जानते होंगे, तो मैं बता देता हूं सूत्र क्या होता है, फिर आप आंसर खुद निकाल लोगे, मुझे पूरा भरोसा है। ये मैं बता देता हूं, ये अभी ये जेई में पूछा गया है, नी नहीं जेई है, जेई मेंस, नीट में तो कहाँ मेंस होता है, जेई मेंस 2020 में पूछा है बेटा ये सवाल, ठीक है। अब देखिए तापीय चालकता किस सवाल में आता है, तो हम कहते हैं जो ऊष्मा प्रवाह की दर होती है डी क्यू बटे D T is equal to हम लिखते हैं माइनस के ए तापांतर बटे लंबाई का अंतर, या आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, आ, चलो इसको ऐसे लिख देते हैं D T upon D X delta X, ऊष्मा प्रवाह की दर, ऐसे कैसे भी लिख लो, चलो ऐसे ही लिख रहे हैं दो। ये सूत्र होता है, ये आप आगे पढ़ेंगे 11वीं क्लास की ही फिजिक्स में, एक चैप्टर होता है ऊष्मा का संचरण, उसमें पढ़ेंगे। अब देखो इसमें से मैं आपको बता दूं, ये डी क्यू क्या है, ऊष्मा, डी क्यू क्या है? ऊष्मा। तो ऊष्मा की इकाई किसके बराबर होती है? ऊर्जा की। ये आपने बताया था थोड़ी देर पहले। और डी टी क्या है बच्चा? समय है, समय होता है इसमें, ठीक है। ए होता है फल, कौन सा फल? क्षेत्रफल, ठीक है। ये क्या है? तापांतर, तो इसकी विमाएं किसके बराबर हो जाएंगी? ताप के। ये क्या है? दूरी में अंतर, तो इसकी विमाएं किसके बराबर हो जाएंगी बच्चा? लंबाई के। किसके बराबर हो गई बच्चा? लंबाई के। अब देखो अपन उत्तर निकाल लेते हैं फटाफट फटाफट। तो देखो अपन को किसके लिए निकालना है? के के लिए। माइनस का तो कोई रोल ही नहीं है। तो के का मान अगर अपन निकालें तो के का मान हो गया D Q upon D T, D Q upon D T. इधर डेल्टा एक्स कहाँ चला गया? ऊपर चला गया। और डेल्टा टी इंटू ए कहाँ आ गया? नीचे आ गया। अब देखिए बच्चा, डी क्यू की जगह डी क्यू क्या है? ऊष्मा होती है, और ऊष्मा और ऊर्जा की विमाएं बराबर होती हैं। ऊष्मा और ऊर्जा की विमाएं कैसी होती हैं? बराबर। तो अपन लिखेंगे M L two T minus two. बेटा अब याद हो जाना चाहिए किसकी विमाएं हैं? ऊर्जा की। डेल्टा एक्स का है बच्चा? लंबाई है, लंबाई में परिवर्तन। तो लंबाई माइनस लंबाई क्या आएगा? लंबाई ही आएगा। हम कहें दस सेंटीमीटर माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, आ, नहीं, दस सेंटीमीटर माइनस छः सेंटीमीटर कर लो, तो दस माइनस छः सेंटीमीटर क्या आएगा? चार सेंटीमीटर। तो वो भी सेंटीमीटर आया ना, लंबाई आया ना। तो लंबाई का अंतर हो, ताप का अंतर हो, किसी भी चीज़ का अंतर हो, उसकी विमाएं राशि के बराबर ही रहेंगी। जैसे तापांतर की विमा ताप के बराबर, द्रव्यमान के अंतर की विमा द्रव्यमान के बराबर। जैसे छः किलोग्राम माइनस दो किलोग्राम कितना आया? चार किलोग्राम, किलोग्राम ही आएगा ना भैया। ये टी क्या है बच्चा? समय है। ये तापांतर होता है, तो डी टी क्या है बच्चा? समय है। आ, तापांतर नहीं, समय का अंतर, समय का अंतर, ये, ये क्या है? समय है बच्चा। तो ये टी हो गया, इसको अपन के लिखेंगे। तापांतर ताप की विमा क्या है बच्चा? के है, देखो ऑप्शन में के ही दिया हुआ। और इसको क्या लिखेंगे अपन? क्षेत्रफल है, तो ये हो गया एल स्क्वायर। क्षेत्रफल की विमा कितनी हो गई बच्चा? क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई बोले तो एल स्क्वायर। अब काटा कूटा मचा लो, आओ एल स्क्वायर एल स्क्वायर उड़ गया। अब आ जाओ, तो के की विमाएं कितनी बची? के की विमा हो गई हैं, देखो एक तो बचा है एम, एम के साथ साथ एल ऊपर है, बस M L T T T ऊपर दो है, नीचे एक है, तो टी की पावर माइनस थ्री, के नीचे है तो के की पावर माइनस वन। तो बस अगर आपको ये सूत्र पता है, और जब आपकी पढ़ाई पूरी हो जाएगी, ऑब्वियसली इलेवेंथ या ट्वेल्थ का जब सिलेबस पूरा हो जाएगा, तो आपको ये सारे सूत्र पता होंगे, ये बताने की जरूरत नहीं पड़-, पड़ेगी। तो अगर ये सूत्र पता है तो देखो खत्म कहानी, कौन सा आंसर हो गया? M one L one, M one L one T minus three K minus one A. ये आई I T JEE में अभी दो हज़ार बीस में पूछा था, बाईस का तो हुआ भी नहीं है। ये तो त्रुटि का क्वेश्चन है, अपन आगे पढ़ेंगे, ये भी त्रुटि का है। तो और देखिए।
अब देखो ये सवाल है, ये 2019 आईआईटी में पूछा गया है, आईआईटी 2019 में पूछा गया है बच्चा ये सवाल, ठीक है। आइए अपन देखते हैं क्या करते हैं, देखते हैं। सवाल है, दो परमाणुओं के मध्य अन्योन्य क्रिया बल F बराबर इतना इतना से दिया जाता है, जहां x दूरी है, k बोल्ट्जमैन नियतांक है, T है, T है ताप, T क्या है बच्चा, T ताप है, ये मिसप्रिंट हो गया है, T ताप है, ठीक है। और ये भी बच्चा यहाँ पर ये T लिखा जाएगा, क्या लिखा जाएगा, T, T ताप, अच्छा T ता, ताप नहीं, T क्या है, समय है यार, ये तो मिसिंग है कुछ। अल्फा तथा बीटा दो स्थिरांक हैं तो बीटा की विमाएं होंगी। आपको किसकी विमाएं ज्ञात करना है बच्चा, बीटा की, ठीक है। तो हमको लगता है जो टी ताप है, चलो अपन टी को ताप लेके सॉल्व कर लेते हैं। टी क्या है बच्चा, ताप है, और यहाँ पर स्मॉल टी नहीं, ये कैपिटल टी लिखता हूँ मैं, क्या कौन सा टी लिखता हूँ, कैपिटल टी, क्योंकि इसके साथ ना ये कैपिटल टी ही आता है बोल्ट्जमैन नियतांक के साथ, तो ये कैपिटल टी है और ये क्या है बच्चा, ताप है, ठीक है। अब देखो फंडा वही, फंडा वही, एफ बराबर आपको क्या दिया हुआ है, अल्फा इंटू बीटा। अब ये ए ई एक्स पी से कंफ्यूज मत होना, ई एक्स पी मतलब होता है एक्सपोनेंशियल, ई का पावर, और ई का पावर कितना दिया गया है, X square upon alpha K T, X square upon alpha K T ऐसा दिया गया है बच्चा, X square upon alpha K T. अगर ये ए के जैसा लग रहा है तो ए नहीं है, ये अल्फा है, मैंने यहाँ पर लिख दिया एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अब देखो बिल्कुल सिंपल सी कहानी, बिल्कुल सिंपल सी कहानी। आप बताओ जरा कि ई की पावर ये चीज लिखी है कैसी होनी चाहिए, जल्दी बोलो। तो आप कहेंगे सर जी विमाहीन हमने पढ़ा है, विमाहीन का मतलब क्या हुआ, X square upon alpha K T, इसकी विमा किसके बराबर, एक के। तो यहाँ से अल्फा की विमाएं किसके बराबर हो गई, alpha K T is equal to X square, तो अल्फा की विमाएं किसके बराबर हो गई, X square upon K into T के। के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, इसकी चर्चा हम अभी करेंगे। तो करेंगे क्या होता है, चलो अभी कर लेंगे। अब देखो ये वाली राशि विमाहीन हो गई, अगर ये राशि विमाहीन हो गई तो इसकी विमा हम वन लिख देंगे, तो एफ की विमा किसके बराबर हो जाएगी, अल्फा इंटू बीटा के, अल्फा इंटू बीटा से। अब अपना सवाल क्या बचा, यहां से अल्फा की विमाएं निकालो, यहां पर पटक दो, बीटा की विमाएं मिल जाएंगी। सवाल में आपको बीटा की विमाएं निकालनी है, तो हम चलो चलते हैं अल्फा की विमा निकालने, ठीक है। तो हम चलो कह देते हैं इसको समीकरण नंबर एक कह दो और इसको कह दो समीकरण नंबर दो। तो हम पहले दो को पकड़ते हैं, किसको पकड़ते हैं बच्चा, दो को। आओ तो समीकरण दो से, दो से तो दो बराबर क्या है, alpha is equal to X square upon K T, K T. अब देखो बच्चा, ये आप आगे इलेवेंथ क्लास में पढ़ेंगे कि जो ऊर्जा है, ऊर्जा, ठीक है, इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं हाफ के टी। क्या लिख सकते हैं बच्चा? हाफ के टी। कौन सी ऊर्जा होती है अपन बाद में बात करेंगे। चलो, ये गतिज ऊर्जा होती है एक अणु की, एक परमाणु की, ठीक है, उससे आप परेशान मत हो। तो ऊर्जा बराबर अपन क्या लिखते हैं बच्चा? हाफ के टी लिखते हैं। तो इधर से आप देखो कि आपको बस यहाँ ध्यान देना है कि जो ऊर्जा है ये किसके बराबर हो गई? हाफ के टी के। इसमें हाफ को कर दो बेटा माफ, क्योंकि संख्या है, इसका कोई रोल नहीं होगा। तो के टी की जो विमाएं हैं वो किसके बराबर हो गई? ऊर्जा के बराबर, ठीक है। और ऊर्जा की विमाएं आप जानते हैं। तो देखो अल्फा की विमाएं कितनी हो गई? एक्स क्या है? लंबाई है, तो एल स्क्वायर अपॉन ऊर्जा के टी की विमाएं किसके बराबर? ऊर्जा की। ऊर्जा की विमाएं होती है M L two T minus two. अब देखो काटा कूटा मचाओ तो यो यो गयो, यो यो गयो, तो अल्फा की विमाएं किसके बराबर हो गई है? टी की घात दो की, नहीं एम इंटू टी की घात दो। इसका विमीय सूत्र आ गया एम इंटू टी की घात दो। अब देखो समीकरण अपन ने दो से खेल लिया, अब समीकरण एक उठाते हैं। कौन सा समीकरण? नंबर एक। तो फटाफट लेट हो रहे हैं। समीकरण एक से, समीकरण एक क्या था भाया, हम तो भूल गया, हमने कहा रुको रुको जरा। तो समीकरण एक था एफ बराबर alpha into beta, alpha into beta, भरोसा नहीं हो यहाँ देख लो। तो यहाँ से अपन को बीटा की विमाएं निकालनी है, तो बीटा की विमाएं कितनी हो गई? Beta is equal to F upon alpha, F upon alpha. तो एफ की विमाएं कितनी हो गई? एफ एफ एफ, तो M L T minus two, ये तो बल हो गया, अपॉन अल्फा कितना आया है? एम टी माइनस टू, नहीं टी प्लस टू, यही आया है, माइनस टू पर गया था। अच्छा एम का घात बेटा यहाँ ध्यान देना माइनस वन आएगा, क्या आएगा? माइनस का वन, नीचे है ना तो ऊपर जाएगा, तो नीचे एम प्लस का है, ऊपर गया तो माइनस का हो गया, और इधर ही माइनस का था तो प्लस का हो गया। तो अब देखो यहाँ एम का घात कितना है बच्चा? माइनस का वन है, एम का घात माइनस का वन है, तो काटा कूटा मचा लें तो देखो कितना आ जाएगा ये, एम का घात ऊपर टू हो गया, नीचे वाला माइनस वन ऊपर गया, और टी की घात तो ये प्लस टू है ही ना, तो एल की घात कितना है वन, और टी की घात कितना हो गया माइनस का फोर हो गया, टी की घात कितना हो गया बच्चा माइनस का फोर हो गया। तो ये बीटा की विमाएं आ गई, बीटा की विमाएं आ गई। अब चलिए अपन मैच करने चलते हैं, मैच करने चलते हैं। ये वाला आंसर आ गया एम की पावर टू एल टी की पावर माइनस फोर। देखो अरे कहाँ गया भाई, कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा, एम की पावर टू एल टी की पावर माइनस फोर, तो आपका ये आंसर आ गया। तो देखो आसान चीजें, सवाल ऐसे ही होते हैं। अब आप कहें कि इसमें से आपको क्या नहीं पता था, जो इकाई और विमाएं के कॉन्सेप्ट हैं वो तो आपको सब पता है, ठीक है। अब आप फंस सकते हो अभी फिलहाल कहाँ पर कि सर हमको ये नहीं पता है कि ऊर्जा बराबर इतना होता है, तो हम कहेंगे अरे भाई अभी आप क्या करोगे, यही तो करना है आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ में। तो इलेवेंथ ट्वेल्थ में जब आप पूरी पढ़ाई करेंगे तो ये सारी चीज़ें, ये सूत्र जैसे मुझे पता है बिल्कुल ऐसे ही ये आपको भी पता होंगे कि ऊर्जा को हम हाफ के टी लिख सकते हैं, तो ऊर्जा की जो विमाएं हैं और वो के टी की विमाएं हैं वो कैसी हो जाएंगी बच्चा, बराबर। तो इस प्रकार से क्वेश्चंस होते हैं जिनको अपन सलटाते चलेंगे। तो देखो बच्चों इसी तरीके क्वेश्चन पूछ जाते हैं। ये 2019 जेई मेंस का क्वेश्चन है, पिछला वाला 2020 का क्वेश्चन था मेंस का, ठीक है। तो चलिए अब अपन कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। तो अब थैंक यू बोलने की कहानी आ गई बच्चा, तो आज का लेक्चर यहीं ख़त्म करते हैं, आगे की कहानी अपन बाद में आगे पढ़ेंगे। तो अगर आपको कोई डाउट या कन्फ्यूजन है तो आपका कमेंट सेक्शन में स्वागत है। अगर आपको अच्छे से पढ़ना है, सिलेक्ट होना है, तो आपको जो होमवर्क वगैरह अभी छोटी-छोटी चीज़ें दी जा रही हैं, प्रैक्टिस शीट दी जाएगी, आप इनको सॉल्व करें, कोई डाउट कन्फ्यूजन हो वो पूछें, ठीक है। जैसे मैंने आज होमवर्क दिए, उनके साथ हिंट भी दी है, तो इन सभी क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है और आंसर कमेंट सेक्शन में बताना है। बेटा पढ़ाई में निखारना फेयर एंड लवली लगाने से नहीं आता है, उसके लिए ज़रूरी है पेन पेपर चलाना, ठीक है। तो आप पेन पेपर चलाने की आदत डालिए। So thank you so much, tata bye bye, take care बच्चों।